फ्रेंड्स, GS VAANI में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं अप्रैल मंथ की क्रोनिकल वीडियो का सेकंड पार्ट। फर्स्ट हमारा हो चुका है, जल्दी ही आप लोगों को मिल जाएगा। अ, ये सेकंड पार्ट है हमारा, जल्दी ही मिल जाएगा आप लोगों को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नाउ सेकंड पार्ट। इसमें हम सबसे पहले देखेंगे वन लाइनर समसामयिकी की। वन लाइनर में देखेंगे राज्य से संबंधित खबरें। इसमें देखेंगे महाराष्ट्र विधानमंडल ने 20 फरवरी 2024 को मराठा आरक्षण बिल 2024 पारित कर दिया। इसके अंतर्गत शिक्षा और नौकरियों में मराठा समुदाय के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है? 10%। 20 फरवरी 2024 को किस राज्य ने अपना 38वां राज्य दिवस मनाया? अरुणाचल प्रदेश ने। देश का पहला जनमन आवास किस राज्य में बना? मध्य प्रदेश। बिहार विधानसभा का नया स्पीकर किसे चुना गया है? नंद किशोर यादव को। गुवाहाटी में पहली बार डिजिटल इंडिया भविष्य कौशल शिखर सम्मेलन का उद्घाटन कब किया गया? 15 फरवरी 2024 को। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग, राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने 15 फरवरी 2024 को 6600 करोड़ रुपए की लागत वाली 28 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन एवं शिलान्यास कहाँ किया? ओडिशा के जगन, श्री जगन्नाथपुरी में। असम ने किस फल को आधिकारिक राज्य फल घोषित किया है? काजी नेमू को। किस फल को? काजी नेमू को। कहाँ का ये? असम का। देश में 1 करोड़ से अधिक आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला पहला राज्य कौन बना है? असम। 4 फरवरी 2024 को किस राज्य की मंत्रिमंडल ने समान नागरिक संहिता यूसीसी विधेयक को मंजूरी दे दी? उत्तराखंड। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण व जनजाति कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने झारखंड के खूंटी में पू-, पूर्वी क्षेत्र कृषि मेले का शुभारंभ कब किया? 3 फरवरी 2024 को। 3 फरवरी 2024 को किस राज्य के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपना त्यागपत्र सौंपा? पंजाब। 2 फरवरी 2024 को झारखंड के 12वें मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ग्रहण की? चंपई सोरेन ने। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने 27 जनवरी 2024 को संबलपुर में किस परि-, एक परियोजना का उद्घाटन किया है? समलेई मंदिर परियोजना। 27 जनवरी 2024 को राज्य में यातायात व्यवस्था में सुधार और सड़क दुर्-, दुर्घटनाओं को कम करने के लिए सड़क सुरक्षा बल नामक एक नई पहल किस राज्य ने शुरू की? पंजाब ने। नीतीश कुमार ने 9वीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ कब ली? 28 जनवरी 2024 को। अब देखेंगे राष्ट्रीय खबरें। भारत के प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने बारह बाईस फरवरी 2024 को कहाँ आयुष समग्र कल्याण केंद्र का उद्घाटन किया? सर्वोच्च न्यायालय के परिसर में। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 2021-26 की अवधि के लिए बाढ़ प्रबंधन एवं सीमा क्षेत्र कार्यक्रम एफ एम बी ए पी को कब मंजूरी दी? 21 फरवरी 2024 को। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अंतरिक्ष क्षेत्र के संबंध में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफ डी आई नीति में संशोधन को कब मंजूरी प्रदान की? 21 फरवरी 2024 को। 21 फरवरी 2024 को किस मंत्रालय ने जनजाति विद्यार्थियों को सार्वजनिक स्वास्थ्य पर संयुक्त पहल की घोषणा की? आयुष एवं जनजाति कार्य मंत्रालय ने। केंद्रीय शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने 20 फरवरी 2024 को देश के पहले कौशल भारत केंद्र एसआईसी का उद्घाटन कहाँ किया? ओडिशा के संबलपुर में। मत्स्य पालन विभाग ने 19 फरवरी 2024 को नई दिल्ली में किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? Open network for digital commerce. 19 फरवरी 2024 को विश्व के पहले ओम आकार के मंदिर का उद्घाटन कहाँ किया गया? राजस्थान के पाली में। Indian National Young Academy of Science I N Y A S ने नौवीं वार्षिक आम सभा की बैठक कब आयोजित की? 17 फरवरी 2024 को। राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर समुदाय परिषद एनसीटीपी द्वारा नई दिल्ली में कब एक बैठक आयोजित की गई? 19 फरवरी 2024 को। 16 फरवरी 2024 को भारत में नागरिकों की देखभाल में सुधार करना, वरिष्ठ नागरिक देखभाल प्रतिमान की पुनर्कल्पना शीर्षक से एक स्थित पत्र किस संस्था ने जारी किया? नीति आयोग ने। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग ने 16 से 17 फरवरी 2024 को जल जीवन मिशन तथा स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया? लखनऊ में। डॉक्टर अरविंद पनगड़िया की अध्यक्षता में सोलहवें वित्त आयोग की पहली बैठक नई दिल्ली में कब आयोजित की गई? 14 फरवरी 2024 को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने नई दिल्ली में आध्यात्मिक गुरु श्री श्रील प्रभुपाद जी की 150वीं जयंती के उपलक्ष्य में कब स्मारक टिकट और सिक्का जारी किया? 8 फरवरी 2024 को। देश में इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए फेम टू कार्यक्रम का परिव्यय दस हजार करोड़ रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया गया? ग्यारह हजार पाँच सौ करोड़ रुपए। राज्यसभा ने जल प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण संशोधन विधेयक 2024 कब पारित किया? 6 फरवरी 2024 को। हाल ही में मेसोलिथिक शैल चित्रों का कहाँ पता लगाया गया? तेलंगाना के पेद्दा पेद्दापल्ली जिले के सीताम्मा लोद्दी गुट्टू सिंगारामा गुट्टू सिंगाराम में। संविधान जम्मू कश्मीर अनुसूचित जनजातीय आदेश संशोधन विधेयक दो दो हज़ार चौबीस लोकसभा में 6 फरवरी 2024 को पारित किया गया था। राज्यसभा में राज्यसभा में इसे कब पारित किया गया? 9 फरवरी 2024 को। 4 फरवरी 2024 को उत्तर पूर्व सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में। नई दिल्ली में चार दिवसीय राष्ट्रीय आरोग्य मेला का आयोजन कब किया गया? एक से चार फरवरी 2024 को। उपराष्ट्रपति एवं राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने 1 फरवरी 2024 को उच्च सदन में कितने सदस्यों वाले उपाध्यक्षों के पैनल का पुनर्गठन किया? आठ। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने उर्वरक यूरिया इकाइयों को घरेलू गैस की आपूर्ति पर विपणन मार्जिन के निर्धारण को मंजूरी कब दी? एक फरवरी 2024 को। शिक्षा मंत्रालय ने किस पत्रकारिता और जनसंचार के जनसंचार के अग्रणी संस्थान को विशेष श्रेणी के अंतर्गत डीम्ड विश्वविद्यालय घोषित किया? भारतीय जनसंचार संस्थान आईआईएमसी। भारत ने वर्ष 2024-25 हेतु यूनेस्को की विश्व विरासत सूची के लिए किसे नामांकित किया? भारत के मराठा सैन्य परिदृश्य।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने संसद के उच्च सदन राज्यसभा के लिए किसे मनोनीत किया है? सतनाम सिंह संधू को। अब देखेंगे आर्थिक आर्थिकी खबरें। वित्त वर्ष 2024-25 और 2025-26 के लिए रबर क्षेत्र हेतु वित्तीय सहायता कितने प्रतिशत बढ़ाकर सात सौ आठ दशमलव छः नौ करोड़ रुपए कर दी गई? तेईस प्रतिशत। भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास agency limited I R E D A D A तथा पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी ने देश भर में अक्षय ऊर्जा पहल को आगे बढ़ाने के उद्देश्य से एक समझौता ज्ञापन पर कब हस्ताक्षर किए? 19 फरवरी 2024 को। दामोदर घाटी क्षेत्र में ट्यूब कोयला खानों के विकास के लिए किस महारत्न कंपनी के साथ दामोदर घाटी निगम ने पाँच सौ अठासी करोड़ रुपए के समझौतों पर हस्ताक्षर किए? ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड आरईसी एलटीडी। देश में 20 लाख करोड़ रुपए मार्केट कैप पार करने वाली पहली कंपनी कौन बन गई? रिलायंस इंडस्ट्रीज। अंतरिम बजट 2024 में किस मंत्रालय को सबसे अधिक बजट आवंटित किया गया? रक्षा मंत्रालय, छः दशमलव एक लाख करोड़ रुपए। दिसंबर 2023 में आठ प्रमुख उद्योगों आईसीआई के सूचकांक में दिसंबर 2022 के सूचकांक की तुलना में कितनी बढ़ोतरी दर्ज की गई है? तीन दशमलव आठ अनंतिम। अब देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय खबरें। किस देश के साथ भारत की अभिलेखागार के क्षेत्र में सहयोग करने पर सहमत हुई? ओमान के साथ। 23 फरवरी 2024 को भारत का किस देश के साथ नई दिल्ली में वाणिज्य दूत स्तर का ग्यारहवां द्विपक्षीय संवाद आयोजित किया गया? अमेरिका के साथ। किस देश ने हाल ही में भारतीय पर्यटकों के लिए पाँच वर्षीय एकाधिका एकाधिक प्रवेश वीजा की व्यवस्था लागू की है? दुबई ने। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला एक सौ उन्नीसवां देश कौन बन गया है? माल्टा। व्यापार समझौते के लिए भारत पेरू वार्ता का छठा दौर पेरू के लीमा में कब आयोजित किया गया? बारह से चौबीस, बारह से चौदह फरवरी 2024। भारतीय नौसेना और फ्रांसीसी नौसेना के बीच सत्रहवीं स्टाफ वार्ता 6 से 7 फरवरी 2024 को कहाँ आयोजित की गई? नई दिल्ली। भारत और रवांडा ने रक्षा सहयोग बढ़ाने के लिए किगाली रवांडा में संयुक्त रक्षा सहयोग समिति जेडीसीसी की पहली बैठक कब आयोजित की? 8 फरवरी 2024 को। हाल ही में किस देश की सरकार ने भारतीय नागरिकों के लिए मुफ्त वीजा नीति की नीति को मंजूरी दी? ईरान। मार्क फिलिप्स भारत की छः दिवसीय यात्रा पर 6 फरवरी 2024 को नई दिल्ली पहुंचे। वे किस देश के प्रधानमंत्री हैं? गुयाना के। 4 फरवरी 2024 को हुई मतगणना में किस देश के राष्ट्रपति नायब बुकेले ने जीत प्राप्त की? एल सल्वाडोर। फ्रांस में भारतीय दूतावास ने 2 फरवरी 2024 को कहां पर यूना यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपीआई को औपचारिक रूप से लॉन्च किया? पेरिस के एफिल टावर। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 1 फरवरी 2024 को किस देश के साथ द्विपक्षीय निवेश संधि पर हस्ताक्षर एवं पुष्टि को अपनी अनुमति दी? संयुक्त अरब अमीरात।
इकतीस फर इकतीस जनवरी 2024 को भारत ने किस देश के साथ रक्षा सामग्री तथा उपकरणों की खरीद से संबंधित समझौते पर हस्ताक्षर किए? ओमान। अब देखेंगे विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से संबंधित खबरें। आदित्य एल वन पर लगे plasma analyser package for Aditya PAPA नामक पेलोड ने किसके प्रभाव का पता लगाया है? Coronal mass injection C M E S. Intuitive Machines द्वारा निर्मित कौन सा लैंडर चंद्रमा की सतह पर लैंड करने वाला पहला निजी कंपनी का अंतरिक्ष यान बन गया है? Odysseus. Tejas M K one A one के लिए डिजिटल फ्लाइट कंट्रोल कंप्यूटर का सफलतापूर्वक परीक्षण कब किया गया? 19 फरवरी 2024 को। केंद्रीय मत्स्य पालन एवं पशुपालन मंत्री परसोत्तम रूपाला ने नई दिल्ली में पशुपालन बुनियादी ढांचा विकास कोष के नए पोर्टल का शुभारंभ कब किया? 14 फरवरी 2024 को। भारतीय गुणवत्ता परिषद क्यूसीआई और open network for digital commerce ने एमएसएमई और छोटे खुदरा विक्रेताओं को सशक्त बनाने के लिए किस पोर्टल को लॉन्च किया? डिजी रेडी सर्टिफिकेशन पोर्टल। इजराइल के वैज्ञानिकों ने साइप्रस के पास जल के नीचे की एक घाटी का पता लगाया। इसके इसे क्या नाम दिया गया है? एरेज एराटोस्थनीज एराटोस्थनीज। केंद्रीय कोयला खान एवं संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कोयला खान भविष्य निधि संगठन का कौन सा वेब पोर्टल प्रारंभ किया? सी केयर्स। केंद्रीय पत्तन पोत परिवहन एवं जलमार्ग तथा आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने एक फरवरी 2024 को Sagar Setu N L P marine platform के भीतर कौन से दो डिजिटल मॉड्यूल लॉन्च किए? मैरीटाइम सिंगल विंडो एमएसडब्ल्यू और मर्केटाइल मैरीटाइम डिपार्टमेंट एमएमडी। किस देश ने सिमोर्ग फिनिक्स उपग्रह वाहक रॉकेट का उपयोग करके 28 जनवरी 2024 को एक साथ तीन उपग्रह लॉन्च किए हैं? किसने किए हैं? ईरान ने। अब देखेंगे पर्यावरण से संबंधित खबरें। इंदौर के रामसर स्थल सिरपुर झील में विश्व आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया गया? 2 फरवरी 2024 को। हाल ही में भारत की कितनी आर्द्रभूमियों को रामसर स्थल अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि के रूप में शामिल किया गया? पाँच। विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन डब्ल्यू एच डी एस का तेईसवां संस्करण सात से नौ फरवरी 2024 तक कहाँ आयोजित किया गया? नई दिल्ली में। हाल ही में India climate and development partners meet का आयोजन कहाँ किया गया? गोवा में। अब देखेंगे रिपोर्ट और सूचकांक से संबंधित खबरें। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा विश्व में लोकतंत्र की स्थिति पर डेमोक्रेसी इंडेक्स 2023 रिपोर्ट जारी की गई। सूचकांक में भारत किस स्थान पर पहुंच गया है? इकतालीसवें स्थान पर। हाल ही में भारत सरकार को अप्रवासी भारतीयों और विदेशों में रहने वाले नागरिकों से संबंधित वैवाहिक मुद्दों पर कानून नामक शीर्षक वाली अपनी रिपोर्ट किस आयोग द्वारा सौंपी गई? विधि आयोग द्वारा। 6 फरवरी 2024 को नीति आयोग और किंगडम ऑफ नीदरलैंड ने कौन सी रिपोर्ट जारी की? मध्यम और भारी वाणिज्यिक वाहनों में परिवहन ईंधन के रूप में एलएनजी।
भारत के बाईसवें विधि आयोग ने किस शीर्षक से अपनी रिपोर्ट भारत सरकार को सौंपी है? सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान की रोकथाम पर कानून की समीक्षा। केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने 30 जनवरी 2024 को नई दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड की बैठक के दौरान किस रिपोर्ट को जारी किया? भारत में हिम तेंदुओं की स्थिति पर। अब हम देखेंगे योजना कार्यक्रम से संबंधित खबरें। पंचायती राज मंत्रालय ने 22 फरवरी 2024 को ग्राम पंचायत स्थानिक विकास योजना जीपीएसडीपी पर क्रॉस लर्निंग इंटरएक्टिंग एक्टिव राष्ट्रीय कार्यशाला का उद्घाटन कहाँ किया? भोपाल। केंद्रीय रेल संचार एवं इलेक्ट्रॉनिक्स तथा आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने रेल संचार और इलेक्ट्रॉनिक्स तथा आईटी मंत्रालयों के लिए वार्षिक क्षमता निर्माण योजना कब आरंभ की? 22 फरवरी 2024 को। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने 16 फरवरी 2024 को जल जीवन मिशन के डैशबोर्ड पर किस पहल का शुभारंभ किया? सिटीजन कॉर्नर का। हाल ही में किस मंत्रालय या विभाग द्वारा संगम डिजिटल ट्विन पहल का अनावरण किया गया? दूरसंचार विभाग डॉट संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा। 15 फरवरी 2024 को सर्वोच्च न्यायालय ने किस योजना पर सर्वसम्मति से रोक लगाने का निर्णय लिया है? चुनावी बॉन्ड योजना पर। 8 फरवरी 2024 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मत्स्य पालन क्षेत्र के सूक्ष्म एवं लघु उद्यमों के लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा के तहत किस योजना को मंजूरी दी है? प्रधानमंत्री मत्स्य मत्स्य किसान समृद्धि सह योजना। केंद्रीय कृषि एवं जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने 8 फरवरी 2024 को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पीएमएफबीवाई के अंतर्गत किस कृषि बीमा सैंडबॉक्स फ्रेमवर्क प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया है? सारथी। 8 फरवरी 2024 को Bharat petroleum corporation limited BPCL ने एलपीजी वितरण में क्रांति लाने के लिए किस पहल का अनावरण किया? Pure for sure. PM Gatishakti के तहत नेटवर्क प्लानिंग ग्रुप की पैंसठवीं बैठक में कितने बुनियादी ढांचा परियोजनाओं का मूल्यांकन किया गया? पाँच। केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नई दिल्ली में एडसेल विद्यांजलि छात्रवृत्ति कार्यक्रम का शुभारंभ कब किया? 6 फरवरी 2024 को। अब देखेंगे खेल से संबंधित खबरें। दक्षिण कोरिया के बुसान में विश्व टीम टेबल टेनिस चैंपियनशिप में भारतीय महिला टीम ने किस देश को हराया? हंगरी को। 18 फरवरी 2024 को थाईलैंड को हराकर पहली बार बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? भारतीय महिला टीम ने। Bengaluru open ATP challenger tour 2024 में पुरुष डबल्स ट्रॉफी किसने जीती? रामनाथन और साकेत माइनेनी ने। 17 फरवरी 2024 को दोहा, कतर में कजाकिस्तान की एकातेरिना रयबाकिना को हराकर कतर ओपन किसने जीता? पोलैंड की ईगा स्वियाटेक स्वियाटेक ने। सुमित नागल ने पुरुष सिंगल्स में इटली के लुका नार्डी को हराकर Chennai open ATG ATP challenger trophy जीती। पुरुष डबल्स का खिताब किस जोड़ी ने जीता? रामकुमार रामनाथन और साकेत माइनेनी ने। आठ फरवरी 2024 को भारत ने किस देश को हराकर चार देशों की सैफ अंडर 19 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप चैंपियनशिप जीती? बांग्लादेश। दक्षिण एशिया की पहली पेशेवर महिला हैंडबॉल लीग डब्ल्यूएचएल का अनावरण नई दिल्ली में कब किया गया? 6 फरवरी 2024 को। ऑस्ट्रेलिया ग्रैंड स्लैम जीतने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी कौन बने? इटली के जानिक सिनर। खेलो इंडिया प्रतियोगिता में लड़कों की वॉलीबॉल प्रतियोगिता में तमिलनाडु ने स्वर्ण पदक जीता, जबकि लड़कियों की प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक किसने जीता? पश्चिम बंगाल। अब हम देखेंगे प्रतियोगिता परीक्षा प्रश्नोत्तर सार। इसमें चौदह नवंबर से तीन दिसंबर के तीन दिसंबर 2023 के मध्य जो भी प्रतियोगिताएं हुई हैं, यानी कि जो भी पेपर हुए हैं, एग्ज़ाम हुए हैं, उनसे संबंधित सब्जेक्ट से क्वेश्चन लिए गए हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे। सबसे पहला टॉपिक है हमारा यहाँ इतिहास। पानीपत की प्रथम लड़ाई बाबर और किसके बीच लड़ी गई थी? इब्राहिम लोदी। एलोरा की गुफा में कितने मंदिर और मठ हैं? चौंतीस। किस अधिनियम ने ब्रिटिश भारतीय सरकार को राजनीतिक गतिविधियों को दबाने के लिए अत्यधिक शक्तियां प्रदान की और राजनीतिक कैदियों को बिना किसी मुकदमे के दो वर्ष तक हिरासत में रखने की अनुमति दी? रोलेट एक्ट। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक ने। बेगमपुरी मस्जिद का निर्माण किस सुल्तान के शासनकाल में किया गया था? मोहम्मद बिन तुगलक के। किसने मध्य भारत में चमड़ा श्रमिकों की बेहतरी के लिए सनातनी सतनामी आंदोलन शुरू किया था? गुरु घासीदास ने। धौलावीरा का हड़प्पा नगर कितने भागों में विभाजित था? तीन भागों में। दक्षिण भारतीय महाकाव्य सिलप्पादिकारम सिलप्पादिकारम मूल रूप से किस भाषा में लिखा गया था? तमिल में। मौर्य वंश की स्थापना के लिए चंद्रगुप्त मौर्य ने किसे हराया था? घनानंद को। चोल वंश के राजचिन्ह में किसका अंकन किया गया था? बाघ का। बुद्ध चरित के लेखक अश्वघोष किस कुषाण राजा के दरबार में दार्शनिक थे? कनिष्क प्रथम। उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार दल बनाने वाले स्वतंत्रता सेनानी का नाम क्या था? खान अब्दुल गफ्फार खान। किस वर्ष खान देश को मुगल साम्राज्य में समाविष्ट किया गया था? सोलह सौ एक में। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फुले ने। मीन कैम्प्स किस राजनेता द्वारा लिखा गया? एडोल्फ हिटलर के द्वारा। हाथी गुम्फा शिलालेख किस भाषा में उत्कीर्णित है? पाली भाषा में। 1875 में स्थापित कौन सा संगठन मूर्ति पूजा का विरोध करता है और वेदों की अचूकता का समर्थन करता है? Arya Samaj. Communist journal Vanguard के संपादन करने वाले स्वतंत्रता सेनानी सेनानी कौन थे? एम एन राय।
1906 में स्थापित Indian Society of Oriental Arts की छात्रवृत्ति पाने वाले ब्रिटिश भारत के पहले व्यक्ति कौन थे? नंदलाल बोस। हरिसेन ने किस राजा के सम्मान और प्रशंसा में प्रयाग प्रशस्ति लिखी थी? समुद्रगुप्त। मुगल भारत में पंचायत के मुखिया या ग्राम प्रधान को किस नाम से पुकारा जाता था? मुकद्दम के नाम से। चार मीनार का निर्माण किस राजवंश द्वारा किया गया था? कुतुब शाही। मानव के लिए एक जाति, एक धर्म, एक ईश्वर के दर्शन को किसने प्रतिपादित किया? श्री नारायण गुरु ने। किस वर्ष क्रिप्स मिशन ने भारत को डोमिनियन स्टेटस की पेशकश की? 1942 में। संगम ग्रंथों के अनुसार शब्द उझावर का क्या अर्थ है? साधारण हल चलाने वाले। तत्वबोधिनी सभा की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ उनतालीस में। शाहजहां के शासनकाल में कंधार किससे हार गया था? सफाविद से। किस अधिनियम के माध्यम से मांटेग्यू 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 चैम्सफोर्ड सुधारों ने प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत की? 1919 के। बौद्धों द्वारा निर्मित कनेरी गुफाएं किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र में। किस भारत का नेपोलियन, किसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है? समुद्रगुप्त को। उस भारतीय समाज सुधारक का नाम क्या था जिसने एज ऑफ कंसेंट एक्ट अठारह सौ इक्यानवे पारित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? बहरामजी मालाबारी। बंगाल विभाजन कब लागू की गई थी? 16 अक्टूबर 1905 को। दिल्ली में मोठ मस्जिद किसके वजीर मंत्री ने बनवाई? सिकंदर लोदी। किस अधिनियम के तहत हुए चुनावों में उन्नीस सौ सैंतीस में कांग्रेस को सात प्रांतों का निमंत्रण दिया? भारत सरकार अधिनियम 1935। Y I M N Y I M N atheist किस क्रांतिकारी की आत्मकथा है? भगत सिंह की। भारत में अनुबंधित सिविल सेवाओं के लिए अर्हता प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे? सत्येंद्र नाथ टैगोर। कौन सा भाग या संरचना स्तूप के सबसे ऊपरी भाग में स्थित है? हर्मिका। मुगल अधिकारी अमल गुजार मुख्य रूप से कौन सा कार्य करते थे? भू राजस्व एकत्र करना। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किस देश में हुई थी? अमेरिका में। बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? हेक्टर मुनरो ने। सिकंदर के आक्रमण के फलस्वरूप किस वंश का उदय हुआ? मौर्य वंश का। अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिणी सैन्य अभियान का नेता कौन था? मलिक काफूर। शक मूलतः कहाँ के निवासी थे? मध्य एशिया के। मोहम्मद बिन तुगलक ने इब्न बतूता को दिल्ली में किस पद पर नियुक्त किया था? काजी के पद पर। वेल्लोर में सिपाही विद्रोह किस वर्ष हुआ था? 1806 ईस्वी में। हर्षवर्धन किस राजवंश के राजा थे? पुष्यभूत।
1824 में जेम्स प्रिंसेप ने भारत के किस शहर में जनगणना की थी? इलाहाबाद। वैदिक काल में तक्षण शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? बढ़ई के लिए। तक्षण। श्री नारायण गुरु जो एझावा जाति के थे ने अपने सामाजिक सुधार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से की? केरल से। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ सत्तानवे में किसने की? स्वामी विवेकानंद जी ने। लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी का विवाह किस गुप्त राजा के साथ हुआ था? चंद्रगुप्त प्रथम के। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय जी ने। 1938 से उन्नीस सौ उनतालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में किसे निर्वाचित किया गया था? सुभाष चंद्र बोस को। चांदी की मुद्रा किसने जारी की जो शासक के बाद सदियों तक एक मानक सिक्का बना रहा? शेरशाह सूरी। कौन सा मंदिर होयसल स्थापत्य शैली में बनाया गया है? केशव मंदिर। भारत के किस वायसराय ने भारत में स्थानीय निकाय बनाने की पहल की? लॉर्ड रिपन। गौतम बुद्ध किस गणतांत्रिक राज्य के राजकुमार थे? शाक्य। कौन से दो प्रमुख आंतरिक भूमि मार्ग थे जिनके माध्यम से मौर्य काल के बाद व्यापार और वाणिज्य होता था? उत्तरापथ और दक्षिणापथ। कांग्रेस उन्नीस सौ उनतीस में किस स्थान पर अपने पूर्ण स्वराज के प्रस्ताव की घोषणा की? कांग्रेस ने लाहौर में। किस वर्ष सुभाष चंद्र बोस को भारतीय स्वतंत्रता लीग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था? उन्नीस सौ तैंतालीस में। मोहम्मद बिन तुगलक ने किसे दिल्ली सल्तनत में एक उच्च प्रशासनिक पद पर नियुक्त किया जो एक शराब बनाने वाला था? अजीज कुम्हार को। किस मुगल सम्राट के विरुद्ध अफगान अमीर खान जहां लोदी ने विद्रोह किया और पराजय का सामना किया था? शाहजहां के विरुद्ध। किस अधिनियम के तहत केंद्रीय विधानमंडल दो सदनों से बना था? भारत सरकार अधिनियम 1919। आगरा शहर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1504 में हुई थी। अठारह सौ सड़सठ में प्रार्थना समाज की स्थापना के पीछे किस समाज सुधारक की प्रेरणा थी? श्री केशव केशव चंद्र सेन। सत्य शोधक समाज के संस्थापक कौन थे? ज्योतिबा ज्योतिराव ज्योतिराव गोविंदराव फूले। प्रथम भारतीय कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यासी मुख्यतः किस विषय से संबंधित है? बाल श्रम से। मौर्य काल में कलिंग वर्तमान में किस राज्य का प्राचीन नाम है? ओडिशा का। द्वितीय कर्नाटक युद्ध के समय फ्रांसीसी सेना का नेता कौन था? जोसेफ फ्रैंकोइस डुप्लेक्स। बुद्ध चरित्र के लेखक कौन थे? अश्वघोष। दिल्ली के किस सुल्तान ने तुर्कान चहलग चहलगानी की स्थापना की? इल्तुतमिश ने। चहलगामी होगी यहाँ। गौतमी पुत्र सातकर्णी द्वारा किस राजवंश को शक्ति प्रदान की गई थी? सातवाहन। नौवीं शताब्दी के मध्य में मुत्तरैयार के डेल्टा पर कब्जा कर किस शहर का निर्माण किया? Thanjavur. Poverty and un British rule in India के लेखक कौन थे? दादा भाई नौरोजी। किस विदेशी शक्ति ने भारतीय काली मिर्च के व्यापार को शाही एकाधिकार बना दिया? पुर्तगाली ने। किस मौर्य राजा ने अफगानिस्तान और बलूचिस्तान के रूप में उत्तर पश्चिम तक नियंत्रण बढ़ाया? चंद्रगुप्त मौर्य ने। सत्रह सौ उनतालीस में दिल्ली पर विजय प्राप्त कर लूटने वाला नादिर शाह कहाँ का शासक था? ईरान का। नाटक मृच्छकटिकम की रचना किसने की थी? शूद्रक ने। किस शासक ने नगलापुरम नामक एक उपनगरीय बस्ती की स्थापना की? कृष्णदेव राय। कौन सा कर दिल्ली सल्तनत की भू राजस्व प्रणाली से संबंधित था? खराज। मुगल अभिलेखों के अनुसार अकबर के शासनकाल के दौरान पाँच हजार जात रैंक वाले कितने मनसबदार थे? उनतीस मनसबदार। प्रारंभिक वैदिक समाज में परिवार के मुखिया को किस नाम से जाना जाता था? कल्पा, कुल्पा नाम से, सॉरी, कुल्पा नाम से जाना जाता था। इब्न बतूता की पुस्तक रेहला मूलतः किस भाषा में लिखी गई थी? अरबी भाषा में। उन्नीस सौ उनतालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस ने। रोलेट एक्ट कब पारित किया गया? 1919 में। एनी बेसेंट किसके प्रभाव में फेबियन समाजवादी थी? जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन। भारत के सीमांत गांधी के रूप में जाना जाता था खान अब्दुल गफ्फार खान को। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसने शुरू किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस। हड़प्पा सभ्यता के दौरान किसकी मूर्तियों को बनाने के लिए लॉस्ट वैक्स कास्टिंग तकनीक का प्रयोग किया गया था? कांस्य। पृथ्वीराज रासो के लेखक हैं चंदवरदाई। किस राजा ने नागलापुरम नामक एक उपनगरीय बस्ती की स्थापना की थी? कृष्णदेव राय। किस वर्ष मुस्लिम लीग ने भारतीय मुसलमानों के लिए अलग राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की? 1940 में। माई टाइम्स एंड ऑटोबायोग्राफी भारत के किस प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी द्वारा लिखी गई थी? जे बी कृपलानी के द्वारा। किस चार्टर अधिनियम ने भारत के साथ व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को निलंबित कर दिया? 1813। अशोक के अधीन उत्तर पश्चिम प्रांत की राजधानी क्या थी? तक्षशिला। भारत में बड़े पैमाने पर सोने के सिक्के जारी करने वाला पहला शासक किस राजवंश का था? कुषाण। गोपाल कृष्ण गोखले ने किसे हिंदू मुस्लिम एकता का सर्वश्रेष्ठ दूत कहा था? मोहम्मद अली जिन्ना को। बहर भरहूत का प्रसिद्ध स्तूप मूल रूप से किसने बनवाया था? मौर्य मौर्य वंश ने। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल लीडरशिप क्लास के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय नेता थे मानवेंद्र नाथ राय। उत्तर भारतीय मंदिर वास्तुकला के शीर्ष पर सपाट गोल संरचना को कहा जाता है अमलक। 1919 की किस कुख्यात घटना के बाद हंटर आयोग नियुक्त किया गया था? जलियांवाला बाग हत्याकांड। किसकी जीत ने भारत में दिल्ली सल्तनत की आधारशिला रखी? तुर्कों की जीत ने। 1946 में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में भेजे गए भारत के राज्य सचिव और कैबिनेट मिशन के सदस्य थे Lord Pethick Lawrence. Duarte Barbosa यात्री था पुर्तगाल का। The story of my experiments with टुथ आत्मकथा है महात्मा गांधी की। राष्ट्रकूट शासक दंतिदुर्ग की मृत्यु बिना किसी पुरुष उत्तराधिकारी के हुई। उसके बाद उसके चाचा उत्तराधिकारी बने कृष्ण प्रथम। कैलाश मंदिर किस प्रकार की चट्टान से बना है? बेसाल्ट चट्टान से। भगत सिंह के साथ किसने आठ अप्रैल दो हज़ार सॉरी, आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय विधानसभा में बम फेंका? बटुकेश बटुकेश्वर दत्त ने। किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने साइमन कमीशन के बहिष्कार का निर्माण किया? बहिष्कार का निर्णय लिया मद्रास अधिवेशन। पानीपत पानीपत की पहली लड़ाई 20 अप्रैल, पानीपत की पहली लड़ाई 20 अप्रैल 1526 को बाबर और किसके बीच लड़ी गई थी? इब्राहिम लोदी। सातवाहनों के सातकर्णी प्रथम की राजधानी थी प्रतिष्ठान। जूनागढ़ में मौर्य बांध को मरम्मत का संस्कृत में शिलालेख किसका था? रुद्रदामन। किस समाज सुधारक ने ब्रिटिश भारत में आधुनिक वर्णमाला का विकास किया? ईश्वरचंद विद्यासागर ने। किस चोल शासक ने अपने आक्रमणों में सबसे पहले श्रीलंका के उत्तरी भाग पर कब्जा किया था? राजराज राजराज। अहमदनगर के निजाम शाही राजवंश की स्थापना उन्नीस सौ चालीस चौदह सौ नब्बे में की थी मलिक अहमद निजाम उल मुल्क बहरी ने। रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद जी ने। राजत्व की अपनी धारणा के अनुसार कई कुषाण शासकों ने उपाधि धारण की देवपुत्र। दक्षिण भारत में स्थित मंदिरों के पर, परिसर में प्रवेश करने से पहले सुशोभित सुशोभित पर्वत जैसे प्रवेश द्वार को कहा जाता है गोपुरम। राजा राममोहन राय ने डेविड हेयर के सहयोग से 1817 में कलकत्ता में स्थापित किया हिंदू कॉलेज। सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी ज्योतिबा राव फूले ने। किस हड़प्पा संरचना में पानी के रिसाव को रोकने के लिए डामर की पतली परत लगी थी? बृहत स्नानागार। मोहनजोदड़ो नगर मोहनजोदड़ो नगर नियोजन में किस पैटर्न का पालन किया गया? जाल। विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी चंद्रगुप्त द्वितीय ने। मनुष्य इतिहास में किस काल से खाद्य उत्पादक बना? नवपाषाण युग से। कीर्ति किसान पार्टी के के पी की स्थापना अमृतसर में हुई थी बारह अप्रैल दो उन्नीस सौ सत्ताईस को। मंदिर वास्तुकला में शब्द फमशाना का वर्णन करता है। मंदिर की छतें जो कई शिलापट्टों से बनी होती हैं। आर्य समाज की स्थापना कब की गई थी? अठारह सौ पचहत्तर को। बल्लभी के मैत्रक वंश के संस्थापक कौन थे? भट्टारक। 1820 की रैयतवाड़ी कृषक व्यवस्था किस क्षेत्र में लागू की गई थी? मद्रास और बॉम्बे। बंगाल विभाजन का विरोध करने के लिए स्वदेशी आंदोलन हुआ था 1905 में। 1773 के विनियमन अधिनियम के अनुसार भारत में अभिलेख न्यायालय के रूप में पहला सर्वोच्च न्यायालय स्थापित हुआ था कलकत्ता में। जल जलाशय बांध और तटबंध किस हड़प्पा स्थल पर पाए गए? धौलावीरा। अशोक के शासनकाल में निर्मित स्तूपों में से किस सामग्री के स्तंभ थे? पत्थर के। हर्मिका बौद्ध हर्मिका बौद्ध वास्तुकला में किसकी विशेषताओं में से एक है? स्तूप। आठवीं शताब्दी में भारत में नागभट्ट प्रथम ने मालवा क्षेत्र में से किस राजपूत राजवंश की स्थापना की थी? गुर्जर प्रतिहार।
आठ और नौ सितंबर को दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में रिपब्लिक एसोसिएशन को हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन में पुनर्गठित किया गया था 1928 को। महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा का नेतृत्व किया था 1930 में। किस वर्ष गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर किए गए थे जिसमें सरकार ने सभी राजनीतिक कैदियों को रिहा करने पर अपनी सहमति व्यक्त की थी? 1931। जिंदा पीर के नाम से जाना जाता था औरंगजेब को। बिंदुसार उत्तराधिकारी था चंद्रगुप्त मौर्य का। पंचमहल स्थित है फतेहपुर सीकरी में। देव समाज की स्थापना हुई थी अठारह सौ सतासी को। दिल्ली पहली बार किसके शासनकाल के दौरान एक राज्य की राजधानी बनी? तोमर राजवंश। वर्ष अठारह सौ उनतीस में गवर्नर जनरल द्वारा सती प्रथा को अवैध और दंडनीय बना दिया गया विलियम बेंटिक द्वारा। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के दौरान मौर्यों की राजधानी पाटलिपुत्र का प्रशासन कितनी समितियों द्वारा प्रबंधित प्रबंधित किया गया, किया जाता था? छः। प्राचीन एवं मध्यकालीन भारत में अक्षर देवी से संबंधित पूजा का एक रूप जिसमें अभ्यासी अक्षर कर्मकांड के संदर्भ में जाति व वर्ग के अंतर को नजरअंदाज कर देते थे तांत्रिक। अपने मातृपक्षीय मुगल शासक वंशज थे चंगेज खां। विक्रम संवत प्रारंभ होता है सत्तावन ईसा पूर्व। गोखले के अनुयायी नारायण मल्हार जोशी ने किस वर्ष में मुंबई में सोशल सर्विस लीग की स्थापना की? 1911। मौर्य समाज का अंतिम सम्राट था बृहद्रथ। एंग्लो मैसूर युद्ध 18वीं शताब्दी के दौरान मैसूर के शासकों और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच लड़े गए कितने युद्धों की श्रृंखला थी? चार। किस सातवाहन राजा ने 125 सीई के आसपास सातवाहन क्षेत्र को उसकी पूर्व की महानता में बहाल किया? गौतमीपुत्र। किसने प्रसिद्ध शब्द one caste one religion one God for all man, सभी लोगों के लिए एक जाति धर्म एक धर्म एक भगवान कहते थे? श्री नारायण गुरु। किस वर्ष भारत में बाल विवाह निरोधक अधिनियम पारित किया गया था? उन्नीस सौ उनतीस में। 1904 में विनायक दामोदर सावरकर ने किस संगठन की स्थापना की? अभिनव भारत सोसाइटी की। महात्मा गांधी ने 1930 में दांडी यात्रा शुरू की थी साबरमती आश्रम से। इटालियन यात्री मार्को पोलो भारत आया तेरहवीं शताब्दी में। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की शुरुआत बदरुद्दीन तैयबजी तैयबजी फिरोज शाह मेहता और के टी तैलंग द्वारा शुरू की गई थी अठारह सौ पिचासी में। चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा प्राचीन भारत में मौर्य साम्राज्य की स्थापना से ठीक पहले किस राजवंश ने मगध पर शासन किया था? नंदवंश ने। पतंजलि संकलन के लिए विख्यात है योग सूत्र। विजयनगर के सम्राट अच्युत देव राय वंश के थे, तुलव वंश के। अशोक के शासनकाल के दौरान बलुआ पत्थर के एकाश्म स्तंभों को बौद्ध अवधारणाओं के शिलालेखों के साथ साथ किस जानवर को हाथी और शेर जैसी पशु आकृतियों से अभिषिक्त किया गया था? बैल। गांधी जी ने भारत में सत्याग्रह का अपना पहला प्रयोग किया था चंपारण में। किस दमनकारी कानून के खिलाफ महात्मा गांधी ने 1919 में एक आंदोलन चलाया था जिसने उसे सही मायने में राष्ट्रीय नेता बना दिया था? रोलेट एक्ट। रोलेट रोलेक्ट एक्ट। शुरुआत में महा, मगध महाजनपद की राजधानी थी राजगृह। बाघ गुफा स्थल स्थित है मध्य प्रदेश में। एक सत्तारूढ़ शक्ति के रूप में चोल नौवीं शताब्दी ईस्वी में प्रतिष्ठित हो गए। किसने जब तंजावुर को पल्लवों के एक सामंती प्रमुख मुत्तरायस से जब्त कर लिया? विजयालय। रणजीत सिंह सिख समुदाय के मिसल से संबंधित थे। सुरचकिया। तुगलक वंश के बाद वंश ने शासन किया। किस वंश ने? सैयद वंश ने। महाराष्ट्र के सतारा में युवा नेताओं ने एक समानांतर सरकार पार्टी की स्थापना की जो लोगों की अदालत चलाती थी और रचनात्मक कार्य आयोजित आयोजित करती थी। 1943 सूरसेन अंग्रेजों के खिलाफ कट्टरपंथी गतिविधियों से जुड़े थे। चटगांव शस्त्रागार छापा। चिदम्बरम मंदिर के गोपुरम में किस नृत्य शैली की मुद्राएं हैं? भरतनाट्यम। 1928 में Hindustan Socialist Republic Republican Association H S R A के गठन में किसने महत्वपूर्ण योगदान दिया था? भगत सिंह ने। खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा शुरू किया गया आंदोलन खुदाई खिदमतगार। बौद्ध भिक्षु जो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के दौरान चीन से भारत आया फाह्यान। अर्थशास्त्र के अनुसार मेगास्थनीज किस शासक द्वारा भेजा गया यूनानी राजदूत था? सेल्यूकस प्रथम निकेटर के। सेल्यूकस निकेटर प्रथम के। कर्नाटक के लिंगायत समुदाय की उत्पत्ति किसके नेतृत्व में एक आंदोलन के उभार के कारण बारहवीं शताब्दी ईस्वी में हुई थी? बसवन्ना। नृत्य मंडल वास्तुकला के उड़ीसा स्कूल के एक चतुर्भुजीय परिसर के भीतर विशाल परिसर को जाना जाता है जगमोहन। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर में विद्रोहियों का नेतृत्व किया था नाना साहब पेशवा ने। लक्ष्मण सेन के शासनकाल के दौरान रचित गीत गोविंद के लेखक थे जयदेव। कौन गुलाम वंश का संस्थापक था जो पहले मोहम्मद गौरी का सेनापति था? कुतुबुद्दीन ऐबक। कैबिनेट मिशन ने भारत का दौरा किया था तब व्यापार मंडल के अध्यक्ष थे स्टैफोर्ड क्रिप्स। उत्तर वैदिक काल किस पशु का स्थान समाज में सबसे प्रतिष्ठित था? गाय का। पुरातात्विक स्थल इनाम गांव घोड़ नदी के तट पर स्थित है जो सहायक नदी है भीमा नदी की। घोड़ नदी किसकी सहायक नदी है? भीमा नदी की। किसने प्रसिद्ध गीत अमार सोनार बांग्ला लिखा था जो 1971 में बांग्लादेश की स्वतंत्रता के बाद उसका राष्ट्रगान बना? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। ईस्ट इंडिया कंपनी ने राजपुर घाट की संधि किस मराठा शक्ति के साथ की थी? होलकर के साथ। पूना सार्वजनिक सभा जो महाराष्ट्र में 19वीं सदी के भारत के सबसे मजबूत राजनीतिक संगठनों में से एक था कि इसे शुरू किया गया था 1870 में। मध्ययुगीन वास्तुकला में खानखा खानकाह संबंधित हैं सूफी संत। बारहवीं शताब्दी के लेखक कल्हण ने अपनी राजतरंगिणी नामक पुस्तक में किस क्षेत्र के इतिहास का वर्णन किया? कश्मीर का। सुंदर चौकोर आकार की वास्तुकला कांच महल भारत में किस शहर में स्थित है? आगरा में। दिल्ली सल्तनत के उस सुल्तान का नाम बताइए जिसने अपने सैनिकों के लिए सीरी नामक एक नया छावनी शहर बनवाया। अलाउद्दीन खिलजी।
ब्रिटिश भारत के दौरान अल हिलाल अखबार के संस्थापक थे मौलाना अब्दुल कलाम अबुल कलाम आज़ाद। प्रयाग प्रशस्ति के लेखक हर्षसेन गुप्त शासकों में किसके दरबारी कवि थे? समुद्रगुप्त के। बम्बई में प्लेग किस वर्ष फैला था? अठारह सौ छियानवे में। कौन सी वास्तु विशेषता या संरचना मोहनजोदड़ो के नगर दुर्ग का हिस्सा नहीं थी? आवासीय भवन। गुप्तों का वर्ण का माना जाता था, गुप्तों को वर्ण का माना जाता था वैश्य वर्ण का। शिवाजी ने अपने शासनकाल में हिंदुओं में देशभक्ति की भावना जगाने के लिए किस वर्ष की, किस पर्व की शुरुआत की थी? गणेश चतुर्थी की। मध्यकालीन वास्तुकला में सराय के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले स्थान हैं अस्थायी आवास। दिल्ली सुल्तान खरीदे गए अपने विशेष दासों को सैन्य सेवा के लिए प्रशासन में नियुक्त करना पसंद करते थे, जिसे किस भाषा में बंद बंदगान कहते थे? फारसी। किसने लंदन में आयोजित तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया? तेज बहादुर सप्रू सप्रू ने। ब्रिटिश भारत में लकड़ियों लड़कियों की शादी की कानूनी उम्र दस वर्ष से बढ़ाकर बारह वर्ष कर दी सहमत आयु विधेयक अठारह सौ इक्यानवे के द्वारा। स्तूप कला में तोरण का अर्थ है प्रवेश द्वार। कौन झांसी की रानी रेजिमेंट का भर्ती करता, कार्यवाहक और सेनापति था? लक्ष्मी स्वामीनाथन। दक्षिण भारत में बहमनी साम्राज्य की स्थापना के समय दिल्ली सल्तनत का सुल्तान था मोहम्मद बिन तुगलक। पुलकेशिन द्वितीय जिसने हर्षवर्धन को हराया था वह था चालुक्य। कौन सी नदी सप्त सिंधु का भाग नहीं है जो कि वह क्षेत्र है जहां प्रारंभिक वैदिक आर्य रहते थे? भागीरथी। मंगल पांडे ने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से मना किया बैरकपुर। बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद महात्मा गांधी का दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद महात्मा गांधी की पहली बड़ी सार्वजनिक उपस्थिति थी 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन समारोह में। बम्बई का प्रसिद्ध गेटवे ऑफ इंडिया किस ब्रिटिश सम्राट के प्रथम भारत आगमन की स्मृति में बनवाया गया था? किंग जॉर्ज पंचम के। गांधी जी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के पहले सत्याग्रही के रूप में चुना था आचार्य विनोबा भावे को। लोधी वंश की वास्तुकला में किस आकृति के मकबरे पाए गए हैं? अष्टभुजाकार। राजपूत वंश के चंदेल राजवंश ने भारत के प्रारंभिक मध्ययुगीन काल में नौवीं और तेरहवीं शताब्दी के बीच किस क्षेत्र पर शासन किया था? बुंदेलखंड। वर्ण व्यवस्था को सही ठहराने के लिए प्राचीन भारत के ब्राह्मणों द्वारा ऋग्वेद के लिए के किस सूक्त का प्रयोग किया गया था? पुरुष सूक्त का। भारत में खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ था तुर्की में इस्लामी खिलाफत की रक्षा के लिए। परिवर्तित हिंदुओं को हिंदू समाज की मुख्यधारा में वापस लाने के लिए शुद्धि आंदोलन शुरू किया था स्वामी दयानंद ने। वह तुर्की शासक जिसने तेरह सौ अट्ठानवे में लूट के इरादे से भारत पर आक्रमण किया था तैमूर लंग। एलोरा का कैलाश मंदिर और महाबलीपुरम का रथ मंदिर किस प्रकार की मंदिर वास्तुकला का उदाहरण है? Rock cut. इलाहाबाद के स्तंभ पर हरिसेन द्वारा लिखित अभिलेख किस भाषा में है? संस्कृत। पंद्रह उन्नीस सौ पंद्रह में एम के गांधी के भारत लौटने पर किसने उन्हें देश और इसके लोगों को जानने के लिए भारत में यात्रा करने की सलाह दी? गोपाल कृष्ण गोखले। गुप्त काल में कालिदास द्वारा लिखित राजा दुष्यंत की प्रेम कहानी पर आधारित नाटक का नाम था अभिज्ञान शाकुंतलम। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने किस स्थान पर इंडिया होम रूल की स्थापना की, जिसे India House for India's Liberation के नाम से जाना जाता है? लंदन। मयूर सिंहासन के नाम से मशहूर रत्न जड़ित सिंहासन को किसके द्वारा साधिकार किया गया था? शाहजहां के द्वारा। किस वायसराय ने नगर पालिकाओं के लिए स्थान स्थानीय स्वशासन को अधिनियमित किया और 1878 के वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को निरस्त किया? लॉर्ड रिपन। मौर्य प्रशासन में राजस्व वसूली करता अधिकारी कौन होता था? समाहर्ता। किस अधिनियम के तहत प्रांतों को कानून बनाने और संशोधित करने की विधायी शक्तियां बहाल की गई? भारतीय परिषद अधिनियम 1861। किस मुगल बादशाह को दिल्ली के दरबार में अपने सिंहासन के पीछे जड़ाई की एक श्रृंखला डिजाइन करने के लिए जाना जाता है, जिसमें पौराणिक देवता ऑर्फियस को वीणा बजाते हुए चित्रित किया गया है? शाहजहां। किस देवता को ऋग्वेद में किलों को तोड़ने वाले के रूप में जाना जाता है? इंद्र को। मौर्यकाल की जानकारी के शोध दीपवंश और महावंश नामक बौद्ध ग्रंथ किस देश से संबंधित हैं? श्रीलंका से। किसने कहा कि रजिया दिल्ली सल्तनत के सुल्तान के लिए अपने सभी भाइयों से अधिक निपुण थी? मिनहाज ए सिराज ने। अकबरनामा अकबर के शासन का तीन खंडों का इतिहास है कि जिसके लेखक हैं अबुल फजल। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को ब्रिटिश भारत में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किस शहर से हुआ था? मेरठ से। अठारह वर्ष 1855 में पहली जूट मिल रिशरा में स्थापित की गई थी, जो अब स्थित है पश्चिम बंगाल में। थियोसोफिकल सोसाइटी किस समाज सुधारक द्वारा शुरू की गई थी? एनी बेसेंट। शंकरदेव ने किस धर्म के प्रचार के लिए असम में सत्रिया नृत्य की शुरुआत की थी? वैष्णव धर्म। दिल्ली सल्तनत के तहत कौन सा राजवंश भारत में पहला अफगान पश्तून राजवंश था? लोदी लोदी वंश। इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक हैं अब्दुल कलाम आज़ाद। किस चोल राजा ने गंगा घाटी पर आक्रमण किया? राजेंद्र फर्स्ट ने। किस संगठन की स्थापना 1930 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने की थी? Depressed class association. Depressed class association. East India company द्वारा व्यावसायिक गतिविधियों और ब्रिटिश संसद द्वारा राजनीतिक गतिविधियों की देखभाल की जानी थी पिट्स इंडिया अधिनियम सत्रह सौ चौरासी के तहत। होशंग शाह का मकबरा होशंग शाह का मकबरा हिंडोला महल, चंपा लावली एवं जहाज महल स्थित है मांडू, मध्य प्रदेश में। पुणे में लड़कियों के लिए देश के पहले स्कूल की पहली प्रधानाध्यापिका कौन थी? सावित्रीबाई फूले। किस संधि के तहत रणजीत सिंह और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच क्षेत्रों का सीमांकन हुआ? अमृतसर के तहत। विजयनगर की लोकप्रिय परंपराओं में दक्कन के सुल्तानों को कहा जाता है अश्वपति। एक यूनानी मेगस्थनीज किस राजा के दरबार में राजदूत था? चंद्रगुप्त मौर्य के।
देश के ऐतिहासिक स्मारकों की मरम्मत और संरक्षण के लिए एक अधिनियम पारित करने का प्रस्ताव किसने रखा था? लॉर्ड कर्जन ने। अंग्रेजों द्वारा भारत सरकार को किस योजना के तहत अंतरिम सरकार का प्रावधान किया गया था? कैबिनेट मिशन योजना के तहत। कौन से स्थान पर नियंत्रण पाने के लिए गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल राजवंशों के बीच प्रसिद्ध त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ था? कन्नौज। भारत सरकार अधिनियम 1919 पारित होने के बाद भारत सरकार के कार्य का अध्ययन करने के लिए कौन सा सांविधिक सांविधिक आयोग स्थापित किया गया था? Simon commission. Abhinav Bharat society की स्थापना किसने की? सावरकर बंधु ने। मौर्यों के अधीन विक्रय मूल्य का कितना भाग कर के रूप में वसूल किया जाता था? एक बटा दस। ईस्ट इंडिया कंपनी के उस कर्मचारी का नाम क्या था जिसने 1830 के दशक में अशोकन ब्राह्मी का अर्थ बताया था? James Prinsep. भारत में स्थित मंदिरों की संरचनाओं को उसके किस भाग के आधार पर फमशाना और लैटिना के रूप में वर्गीकृत किया गया है? शिखर। अब हम देखेंगे भूगोल से संबंधित क्वेश्चन। समताप मंडल किस वायुमंडलीय परत के बीच स्थित है? क्षोभ सीमा और समताप सीमा। नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व भारत के किस राज्य में स्थित है? मेघालय में। वह प्रक्रिया क्या कहलाती है जिसके द्वारा किसी क्षेत्र में प्रजातियों और प्राकृतिक वास के मिश्रण में समय के साथ परिवर्तन होता है? पारिस्थितिकी अनुक्रम। कोपेन की ए प्रकार की जलवायु संबंधित है। सबसे ठंडे महीने का औसत तापमान 18 डिग्री सेल्सियस या अधिक होता है। भारत के किस राज्य में झूम खेती को पामलू पामलू के नाम से जाना जाता है? मणिपुर। झूम खेती कहाँ से संबंधित है? मणिपुर से। किस प्रकार की चट्टानों के निर्माण के लिए गठित अवस्था और अति उच्च तापमान महत्वपूर्ण मानदंड है? आग्नेय चट्टान। किसका उपयोग मिट्टी के बंधकों के रूप में किया जाता है? टेरिडोफाइट टेरिडोफाइट। नर्मदा नदी के उत्तर में स्थित प्रायद्वीपीय पठार का भाग कहलाता है मध्य उच्च भूमि। मैग्मा को परिभाषित किया गया है पृथ्वी के सतह के नीचे स्थित अत्यंत गर्म तरल और अर्ध तरल सेल। राष्ट्रीय जलमार्ग फोर एन डब्ल्यू फोर किन नदियों से संबंधित है? गोदावरी, कृष्णा से। एक खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा पिरामिड के आधार में, में होता है उत्पादक। उत्तरी गोलार्ध में उत्तर अयनांत होती है 21 जून। कोपेन जलवायु के अनुसार उष्ण ग्रीष्म आर्द्र महाद्वीपीय जलवायु की विशेषता का उल्लेख करता है डीएफए। घाटी के विपरीत किनारों पर समतल होने वाली वेदिकाओं को संदर्भित किया जाता है युग्मित। जल संसाधन है, जल एक चक्रिक संसाधन है। भारत में कोमन और कुरवा प्रकार है कर्तन दहन कृषि का। उत्तर और पश्चिमी उत्तर और उत्तर पश्चिमी भारत में दिन के समय चलने वाली तेज झोंकेदार गर्म शुष्क हवाओं को कहा जाता है लू। कृष्णा बेसिन के कुल जल ग्रहण क्षेत्र का कितना प्रतिशत कर्नाटक से होकर बढ़ता है? चवालीस प्रतिशत।
नरौरा परमाणु ऊर्जा स्टेशन किस राज्य में गंगा के तट पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में। मेघालय की गारो पहाड़ियों में किस स्थान पर एक दिन में राजस्थान के जैसलमेर में दस वर्षों की वर्षा के बराबर वर्षा हो सकती है? तुरा में। वह दर क्या कहलाती है जिस पर उपभोक्ता अपने भोजन में रासायनिक ऊर्जा को अपने बायोमास में परिवर्तित करते हैं? द्वितीयक उत्पादकता। हिमालय से निकलने वाली नदी दाहिने किनारे की सहायक नदी के रूप में गंगा नदी के समानांतर बहती है यमुना नदी। जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीधी रेखा में होते हैं तो ज्वार की ऊंचाई अधिक होगी। इन ज्वारों को क्या कहते हैं? बृहत ज्वार। गांधी सागर वन्यजीव अभयारण्य स्थित है मध्य प्रदेश में। जिब्राल्टर जल डमरू मध्य किस महासागर को भूमध्य सागर से जोड़ता है तथा स्पेन को मोरक्को से पृथक करता है? अटलांटिक महासागर। पादप प्लवक फाइटोप्लांकटन होते हैं तालाब पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादक। एशिया की सबसे बड़ी झुग्गी बस्ती है धारावी। चित्रकूट चित्रकूट जलप्रपात भारत के नियाग्रा जलप्रपात के रूप में जाना जाता है। एक प्राकृतिक जलप्रपात है जो भारत के छत्तीसगढ़ में किस नदी पर स्थित है? इंद्रावती नदी पर। भारत के किस कार्गो बंदरगाह की क्षमता सबसे अधिक है? जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह की। सीढ़ीदार खेती आमतौर पर भारत के क्षेत्र में पाई जाती है, हिमालयी क्षेत्र में। राज्य या केंद्र शासित प्रदेश केसर का अग्रणी उत्पादक है जम्मू कश्मीर। कौन से पेड़ भारत के पर्णपाती वन में पाए जाते हैं? सागौन। कौन सी वितलीय चट्टानें आमतौर पर काले या गहरे हरे रंग की होती हैं और मुख्य रूप से प्लाजियोक्लोज और आगाइट खनिजों से बनी होती हैं? गैब्रो। भूमि पर गिरने वाला जल कितना प्रतिशत भाग महासागरों के साथ साथ अन्य स्थानों से बाष्पीकरण द्वारा वायुमंडल में लौटा लौटता है? उनसठ प्रतिशत। किस ऋतु में पश्चिमी विक्षोभ के कारण उत्तरी राज्यों में वर्षा होती है? शरद ऋतु में। अगस्त्यमाला अगस्त्यमाला बायोस्फीयर रिजर्व राज्यों में स्थित है, केरल और तमिलनाडु में। लौह और इस्पात संयंत्र बंगाल की खाड़ी के तट पर स्थित है, विशाखापट्टनम। सॉरी, अपनी परिक्रमा के दौरान जब पृथ्वी सूर्य से सबसे दूर होती है तो उसकी स्थिति कहलाती है अपसौर। हमारे ग्रहों की जैविक संपदा की प्रवृत्ति है ह्रासमान। कौन सी नदी उत्तरी दिशा में कृष्णा बेसिन के तुंगभद्रा उपबेसिन और दक्षिणी दिशा में पालार उपबेसिन से घिरी हुई है? कावेरी बेसिन। पारिस्थितिकी तंत्र के केवल अजैविक तत्व शामिल होते हैं, मृदा, खनिज पदार्थ, पवन और वर्षा। भारत की जलवायु को क्या कहा जाता है? मानसूनी। बायोम का उष्णकटिबंधीय सवाना नामक उप प्रकार होता है घास स्थल। भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। किस संधि या प्रोटोकॉल का मुख्य उद्देश्य जैविक विविधता का संरक्षण और इसके घटकों का सतत उपयोग है? नगोया प्रोटोकॉल। दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है गोदावरी को।
एक तालाब पारिस्थितिकी तंत्र में पहले पोषी स्तर में खाद्य जाल का क्रम है छोटे पौधे, कीड़े, मछली, पक्षी, शेर। कौन सा मंदिर विश्व की चुंबकीय भूमध्य रेखा के केंद्र बिंदु पर स्थित है? चिदम्बरम मंदिर। सामान्यतः जब हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ते हैं तो वर्षा पर क्या प्रभाव पड़ता है? वर्षा निरंतर घटती जाती है। कौन सी नदी मध्य प्रदेश में धुआंधार जलप्रपात बनाती है? नर्मदा। काठियावाड़ प्रायद्वीप भारत के किस राज्य का हिस्सा है? गुजरात का। 1927 में पशु पारिस्थितिकी के बारे में विचार किसने दिया था? चार्ल्स एल्टन ने। कौन सी भूकंपी तरंगें अधिक विनाशकारी हैं? पृष्ठीय तरंग। महासागरीय ऊष्मा का प्रमुख मुख्य स्रोत है सूरज की रोशनी। जनसांख्यिकी में जनसंख्या प्रक्षेपण संदर्भित करता है पिछले आंकड़ों और रुझानों के आधार पर भविष्य की जनसंख्या के आधार का अनुमान लगाने। शिवालिक पर्वतमाला भाग है हिमालय का। अभिकेंद्र से किस डिग्री पर भूकंप सूचक यंत्र पी तरंगों को रिकॉर्ड नहीं करता? 145 डिग्री से ऊपर। पृथ्वी के अंतरंग का कोई भाग है दुर्बलता मंडप मंडल। जलवायु वर्गीकरण की योजना को संशोधित करने के लिए 1961 में किस जलवायु वैज्ञानिक ने कोपेन के साथ सहयोग किया? रूडोल्फ गीजर ने। भुरभुरी पर्पटी तथा पृथ्वी के ऊपरी भूप्रवाह प्रवाह के शीर्ष भाग को कहते हैं स्थलमंडल। कर्नाटक का कोलार शहर अपनी खदानों के लिए प्रसिद्ध है सोने। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान को किसके घर के तौर पर जाना जाता है? किसके घर के तौर पर जाना जाता है? हंगुल के। कौन सी परत सजीवों के लिए महत्वपूर्ण है? क्षोभ मंडल। इंदिरा सागर बहुउद्देशीय परियोजना किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश में। जापान का सबसे ऊंचा पर्वत माउंट फूजी जो फेल्सिक और मध्य शिलिक शैल से निर्मित है, किस प्रकार की ज्वालामुखी का निरूपण करता है? कैपोजिट। किस औद्योगिक संयंत्र को भद्रावती नदी से जल आपूर्ति होती है? विश्वश्रेया विश्वेश्वरैया लौह एवं इस्पात संयंत्र। उत्तर भारत में रबी मौसम में उगाई जाने वाली फसल कौन सी है? चना। भारत में परिवहन की कौन सी प्रणाली घर तक सेवा प्रदान करती है? सड़क परिवहन। करखल, जिरी, चिरी, मोधुरा, लोंगई, सोनाई, रूकनी और शिंगला किस नदी की सहायक नदियां हैं? बराक नदी की। भजन, अपक्षय, विघटन, वर्षा और शिलीभवन प्रमुख भूवैज्ञानिक प्रक्रियाएं हैं जो किस चट्टान के निर्माण में योगदान करती हैं? अवसादी चट्टान के। शब्द मानसून किस विशिष्ट समयावधि के दौरान पवन की दिशा में होने वाले मौसमी परिवर्तन को दर्शाता है? एक वर्ष। किसका उत्पादन बढ़ाने के लिए 2007-8 में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन शुरू किया गया था? चावल, गेहूं और दालें। ओजोन परत के बारे में क्या सही है? यह समताप मंडल में पाई जाती है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन छिद्र के लिए जिम्मेदार है। यह पृथ्वी की सतह से पंद्रह से तीस किलोमीटर ऊपर पाई जाती हैं। किसे हरित क्रांति द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था? जैविक खाद का प्रयोग। हिमाचल प्रदेश के उत्तर पूर्वी भाग में कौन सा स्थान लोकप्रिय रूप से शीत मरुस्थल पर्वत के रूप में जाना जाता है? स्पीति घाटी। मक्कू, तुईवई, सोनाई और रुकनी किस नदी की सहायक नदियां हैं? बराक नदी की। मोरमुगाओ बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? गोवा में। महासागर में कितनी मुख्य तापमान परतें होती हैं? तीन। शीत ऋतु में भारत के उत्तर पश्चिम भागों में कौन सा कारक वर्षा में योगदान देता है? पश्चिमी।
देखेंगे पत्र पत्रिका योजना कुरुक्षेत्र फरवरी 2024। इसमें हम देखेंगे योजना कुरुक्षेत्र में योजना योजना में देखेंगे वैश्विक कल्याण के लिए एआई। किस संगठन द्वारा यह कहा गया है कि कृत्रिम मेधा एआई वैश्विक स्तर पर 40% नौकरियों को प्रभावित कर सकती है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के द्वारा यह कहा गया है। किस पहल की परिकल्पना में एआई स्टार्टअप इकोसिस्टम को सहायता देना, स्वास्थ्य देखभाल, कृषि, भाषा अनुवाद, प्रशासन और उससे परे वास्तविक दुनिया की चुनौतियों का समाधान करने वाले व्यावहारिक अनुप्रयोगों का शामिल का अनुप्रयोगों का विकास शामिल है? India AI. Global partnership on artificial intelligence GPAI शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में किया गया। वह अवधारणा जहां प्रौद्योगिकी भारत को दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ती नवाचार अर्थव्यवस्था बनाने में उत्प्रेरक के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, इंडिया टेकेड अवधारणा। इंडिया टेकेड की अवधारणा किसने दिया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। डिजिटल अर्थव्यवस्था वर्तमान में सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि से कितने गुना अधिक बढ़ रही है? 2.5 से 2.8 गुना। डिजिटल अर्थव्यवस्था दो हज़ार सोलह सॉरी 2026 तक सकल घरेलू उत्पाद में कितने प्रतिशत योगदान देने के लिए तैयार है? 20%। डिजिटल इंडिया की परिवर्तनकारी यात्रा में किसकी महत्वपूर्ण भूमिका है? एआई की। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के एआई इंडेक्स की एक हालिया रिपोर्ट बताती है कि भारत एआई कौशल प्रवेश मामले में दुनिया में अग्रणी स्थान पर है। इसने किसको पीछे छोड़ दिया है? अमेरिका को। जीपीएआई शिखर सम्मेलन के तीन प्रमुख स्तंभ कौन से हैं? समावेशन, सहयोगात्मक एआई तथा सुरक्षित और विश्वसनीय एआई। विश्व स्तर पर वह सुरक्षा और विश्वास ढांचा जहां एआई प्लेटफॉर्म सहित अन्य प्लेटफॉर्म के दायित्व वहन की स्वीकृति की पुष्टि की गई थी। जीपीएआई शिखर सम्मेलन नई दिल्ली। प्रशासनिक एवं सार्वजनिक से, सेवाओं में एआई, इसके बारे में जानेंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शब्द का प्रयोग पहली बार किसके द्वारा किया गया था? 1956 में जॉन मैककार्थी। जेनरेटिव एआई वर्ष 2030 तक भारत की जीडीपी में कितना योगदान करने की क्षमता रखती है? एक दशमलव पाँच ट्रिलियन डॉलर। भौगोलिक क्षेत्र के आधार पर नववित्त पोषित एआई कंपनियों की संख्या में भारत का कौन सा स्थान है? पांचवा। पिछले दो वर्षों में जैन एआई स्टार्टअप्स में कितने डॉलर का निवेश आकर्षित हुआ है? 475 million dollar. New age governance के लिए एकीकृत मोबाइल एप्लीकेशन क्या है? उमंग। उमंग मोबाइल एप्लीकेशन का शुभारंभ कब किया गया? 2017 में। नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने नागरिकों के लिए हवाई यात्रा के अनुभव को बढ़ाने के लिए कौन सा एआई लॉन्च किया है? डिजी यात्रा। डिजी यात्रा हवाई डिजी यात्रा भारतीय हवाई अड्डों के लिए किस पर आधारित एक प्रणाली है? बायोमेट्रिक आधारित। डिजिटल इंडिया भाषिणी पहल किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है? इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। विभिन्न भारतीय भाषाओं और बोलियों के लिए स्पीच टू स्पीच मशीन अनुवाद और यूनिफाइड लैंग्वेज इंटरफेस किस पहल के तहत विकसित किया जा रहा है? डिजिटल इंडिया भाषिणी। छाती के एक्सरे का उपयोग करके कौन सा एआई आधारित कोविड डिटेक्शन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर विकसित किया गया है? A T M N A I. A T M N A I किसने विकसित किया है? डीआरडीओ ने। एआई संचालित वह कौन सी प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली जो किसानों को कीटनाशकों के प्रयोग के बारे में समय पर स्थानीय सलाह देकर उनकी फसलों की सुरक्षा प्रदान में सहायता कर रही है? कॉटन एस। कॉटन एस प्रणाली के एकीकरण के बाद किसानों ने कपास की फसल की पैदावार में कितने प्रतिशत उल्लेखनीय वृद्धि हासिल की है? पच्चीस प्रतिशत। Cotton S app cotton S app कितने भाषाओं में उपलब्ध है? नौ भाषाओं में। असम सरकार ने विद्यार्थियों और शिक्षकों दोनों की डिजिटल उपस्थिति दर्ज करने के लिए किस एक एप्लीकेशन को विकसित किया है? शिक्षा सेतु। वैली चली घोषणा किससे संबंधित है? एआई से। अब देखेंगे जेनरेटिव एआई, एक प्रकार की कृत्रिम बुद्धिमत्ता तकनीकी जिसकी मदद से टेक्स्ट, इमेजरी और ऑडियो सहित विभिन्न प्रकार की सामग्री तैयार की जा सकती है। जेनरेटिव एआई। ओपन एआई किसने लॉन्च किया था? चैट जीपीटी ने। एआई का एक उपविषय क्या है? मशीन लर्निंग। वह कौन सा प्रोग्राम जो वेब पेजों, लेखों, किताबों आदि के माध्यम से आसानी से उपलब्ध डेटा से एक मॉडल को प्रशिक्षित करता है? Machine learning. Machine learning model का सबसे आम वर्ग क्या है? पर्यवेक्षित शिक्षण। कौन सा डेटा जो किसी नाम, प्रकार या संख्या जैसे टैग के साथ आता है? Label data. कृत्रिम न्यूरल नेटवर्क किससे प्रेरित है? मानव मस्तिष्क से। बड़े पैमाने पर पर्यवेक्षित शिक्षण तकनीक को क्या कहा जाता है? Large large language model. Generative AI का इस्तेमाल किसमें हो सकता है? लेखन, पठन, चैटिंग में। सभी के लिए जिम्मेदारी एआई पर चर्चा पत्र कौन प्रकाशित करता है? नीति आयोग। ट्यूरिंग मशीन किसके द्वारा बनाया गया था? एलन मैथिसन ट्यूरिंग द्वारा। किन दो देशों ने अपनी प्रशासनिक प्रणालियों में चैट जीपीटी का समन्वय शुरू कर दिया है?
अमेरिका व सिंगापुर ने। शुबे नामक डिजिटल असिस्टेंट किसके द्वारा विकसित किया गया है? एस्टोनिया द्वारा। अब देखेंगे पीएम जनमन के बारे में। पीएम जनमन, पीएम जनमन योजना का पूरा नाम क्या है? प्रधानमंत्री जनजाति आदिवासी न्याय अभियान महाअभियान। इस योजना को कहाँ से लॉन्च किया गया है? खूंटी, झारखंड से। इस योजना को कब लॉन्च किया गया है? 15 नवंबर 2023 को। जनजाति गौरव दिवस कब मनाया जाता है? 15 नवंबर को। पीएम जनमन योजना का उद्देश्य क्या है? जनजाति समुदायों को मुख्य धारा में लाना। कितने प्रदेशों एवं केंद्र शासित राज्यों में विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह हैं? 18। विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूहों की संख्या कितनी है? 75। बी पीएम जनमन के अंतर्गत कितनी साधारण सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी? 11। यह योजना कितने मंत्रालयों द्वारा क्रियान्वित की जा रही है? 9 मंत्रालयों द्वारा। अब देखेंगे ड्रोन के बारे में। भारत कब तक वैश्विक ड्रोन हब बनाने के लिए एक पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण कर रहा है? 2030 तक। फसल मूल्यांकन और कीटनाशकों के छिड़काव के लिए किस ड्रोन का प्रयोग हो रहा है? किसान ड्रोन का। किस योजना ने यह बताया है कि कैसे ड्रोन तकनीकी तकनीक एक बड़ी क्रांति की बुनियादी रख, रख रही है? पीएम स्वामित्व योजना। किस योजना के तहत पहली बार देश के गांवों की डिजिटल मैपिंग की जा रही है तथा लोगों को डिजिटल प्रॉपर्टी कार्ड दिए जा रहे हैं? पीएम स्वामित्व योजना। उभरते ड्रोन स्टार्टअप्स के बीच drone as a, as a service D R A A S को समर्थन और बढ़ावा के लिए कौन सा मिशन शुरू किया गया है? मिशन ड्रोन शक्ति। किसके माध्यम से युवा ड्रोन प्रौद्योगिकी सीख रहे हैं? अटल इनोवेशन मिशन नेटवर्क से। डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म के माध्यम से ड्रोन के वाणिज्यिक एवं औद्योगिक उपयोग को बढ़ावा देने और सुव्यवस्थित करने के लिए कौन सा नियम लाया गया है? लिबरलाइज्ड, लिबरलाइज्ड ड्रोन नियम 2021। भारत को ड्रोन की वैश्विक केंद्र बनाने के लिए सरकार ने कितने करोड़ रुपए की कुल प्रोत्साहन राशि के साथ ड्रोन और ड्रोन घटक के लिए पीएलआई योजना शुरू की है? 120 करोड़ रुपए। अब देखेंगे कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र में देखेंगे विकसित भारत के लिए भंडारण अवसंरचना। इसमें देखेंगे किस फंड के तहत फसल के बाद की अवसंरचना विकास की परियोजनाओं पर काम हो रहा है। एग्री इंफ्रा फंड। 9 वर्षों में हमारे कृषि निर्यात में प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों का हिस्सा 13% से बढ़कर कितना हो गया है? 23%। पचास हजार मिलियन अमेरिकी डॉलर से ज़्यादा का कृषि निर्यात कर हम विश्व मंच में किस स्थान पर हैं? 7वें स्थान पर। कृषि भूमि के आधार पर भारत का दुनिया में कौन सा स्थान है? दूसरा। भारत में खाद्य उत्पादन पिछले दशक से उल्लेखनीय रूप से बढ़ गया है। यह 2010-11 के दौरान दो सौ चवालीस।
मिलियन टन से बढ़कर 2021-22 के दौरान कितना हो गया है? 310 मिलियन टन। उन्नीस सौ इक्यावन के बाद से भारत की जनसंख्या 35.9 करोड़ से बढ़कर 140 करोड़ हो गई है, जिसकी दो हज़ार सैंतालीस तक कितनी होने का उम्मीद है? एक सौ चौंसठ करोड़। दो हज़ार सैंतालीस तक शहरी क्षेत्रों में रहने वालों की संख्या कितनी होगी? लगभग जीरो दशमलव आठ दो बिलियन। दो हज़ार सैंतालीस तक एक विकसित राष्ट्र के दृष्टिकोण से क्या महत्वपूर्ण है? आर्थिक विकास, सामाजिक प्रगति, पर्यावरणीय स्थिरता और सुशासन। एफ ए ओ की खाद्य एवं कृषि स्थिति 2019 रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के लगभग कितने प्रतिशत खाद्य पदार्थ कटाई के बाद और दुकानों तक पहुंचने से पहले ही नष्ट हो जाते हैं? चौदह प्रतिशत, प्रतिवर्ष 400 बिलियन डॉलर। यूएनईपी की खाद्य अपशिष्ट सूचकांक रिपोर्ट 2021 के अनुसार कितने प्रतिशत खाद्य पदार्थ खुदरा और उपभोक्ताओं द्वारा विशेषकर घरों में बर्बाद हो जाता है? सत्रह प्रतिशत। भोजन की हानि और बर्बादी वैश्विक खाद्य प्रणाली में कुल ऊर्जा उपयोग को कितने प्रतिशत है? अड़तीस प्रतिशत। खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा शुरू किए गए तथा सी आई पी एच टी तथा भारतीय कृषि अनुसंधान द्वारा किए गए अध्ययन के अनुसार 45 प्रमुख फसलों के मात्रात्मक नुकसान का आर्थिक मूल्य कितना है? बानवे हज़ार छः सौ इक्यावन करोड़। कृषि और संबद्ध संबद्ध क्षेत्रों में विकास को बढ़ावा देने और संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु क्या आवश्यक है? टिकाऊ और विश्व स्तरीय भंडारण अवसंरचना को बढ़ाना। वर्ष 2022-23 के दौरान देश में कुल खाद्यान्न उत्पादन होने का कितना अनुमान है? तीन सौ उनतीस दशमलव छः आठ मिलियन टन। कौन सी खाद्य प्रणाली सभी के लिए खाद्य सुरक्षा और पोषण इस तरह से प्रदान करती है कि भविष्य की पीढ़ियों के लिए खाद्य सुरक्षा और पोषण उत्पन्न करने के लिए आर्थिक, सामाजिक, पर्यावरणीय आधारों से समझौता नहीं किया जाता है? सतत खाद्य प्रणाली। भारत में गोदामों का स्वामित्व किनके पास है? भारतीय खाद्य निगम एफसीआई, केंद्रीय भंडारण निगम सीडब्ल्यूसी या राज्य भंडारण निगम एसडब्ल्यूसी। एकीकृत कोल्ड चेन मूल्य संवर्धन अवसंरचना योजना के तहत कोल्ड स्टोरेज क्षमता बनाई गई है आठ दशमलव तीन आठ लाख मीट्रिक टन। फसल कटाई के बाद सबसे अधिक नुकसान वाले क्षेत्र कौन से हैं? मछली पालन एवं अंडा। खाद्यान्न भंडारण किस सतत विकास लक्ष्यों के उद्देश्य को प्राप्त करने में सीधे सहायता करेगा? Zero hunger. सतत विकास लक्ष्य जीरो हंगर का उद्देश्य क्या है? भूख और कुपोषण के सभी रूपों को समाप्त करना, छोटे पैमाने के खाद्य उत्पादों की कृषि उत्पादकता तथा आय को दुगना करना। किस सतत विकास लक्ष्य के संकेतक के तहत जिम्मेदार खपत और उत्पादन भारत में भंडारण बुनियादी ढांचे में प्रगति के माध्यम से हासिल किया जाएगा?
सॉरी, प्रगति के माध्यम से हासिल किया जाएगा। लक्ष्य बारह। अब हम देखेंगे भारतीय खाद्य निगम एफसीआई के बारे में। भारतीय खाद्य निगम की स्थापना कब की गई थी? चौदह जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ। भारतीय खाद्य निगम का लक्ष्य क्या है? सभी के लिए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करना। भारतीय खाद्य निगम की स्थापना किसके तहत की गई? खाद्य निगम अधिनियम उन्नीस सौ चौंसठ के तहत। वह सरकारी एजेंसी जिसे भंडारण वह सरकारी एजेंसी जिसे भंडारण अवसंरचना नेटवर्क के माध्यम से खरीद करने वाले राज्यों से उपभोग करने वाले राज्यों तक खाद्यान्न पहुंचाने का काम सौंपा गया है एफसीआई को। भारतीय खाद्य निगम ने कितने करोड़ भारतीयों को मुफ्त खाद्यान्न 2023 में उपलब्ध कराया है? 80 करोड़ से अधिक। 2023 में भारतीय खाद्य निगम ने कितने लाख मिलियन टन खाद्यान्न की खरीद की थी? सात सौ छप्पन दशमलव छः लाख एम टी। अब देखेंगे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। इसमें देखेंगे प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का शुभारंभ कब किया गया था? अप्रैल 2020 में किया गया था। प्राथमिकता वाले परिवार को कितना अन्न उपलब्ध कराया जाता है? पाँच किलोग्राम प्रति व्यक्ति। इस योजना के तहत अंत्योदय अन्न योजना लाभार्थियों को कितना खाद्यान्न उपलब्ध कराया जाता है? बत्तीस किलोग्राम प्रति परिवार। दुनिया की सबसे बड़ी सामाजिक कल्याण योजना क्या है? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का लक्ष्य क्या है? राष्ट्रीय खाद्य और पोषण सुरक्षा सुनिश्चित करना और समाज के कमजोर वर्गों का सशक्तिकरण करना। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत एक जनवरी 2024 से पाँच साल की अवधि के लिए कितने लगभग कितने करोड़ लाभार्थियों को मुफ्त खाद्यान्न देने की परिकल्पना की गई है? इक्यासी दशमलव तीन पाँच करोड़। अब देखेंगे खाद्य सुरक्षा का संस्थागत प्रबंधन। विश्व की सबसे बड़ी खाद्य सुरक्षा प्रबंधन प्रणाली कहाँ चलती है? भारत में। भारत सरकार का कौन सा उपक्रम भारत खाद्य सुरक्षा का संस्था संस्थागत प्रबंधन करता है? भारतीय खाद्य निगम। कुल भारतीय जनसंख्या वैश्विक जनसंख्या आठ मिलियन की कितने प्रतिशत है? लगभग सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब लागू हुआ था? दो हज़ार तेरह को। अंत्योदय अन्न योजना के तहत कितने लोगों को कवर किया गया है? आठ दशमलव नौ तीन करोड़ लोग। वर्तमान में भारत की खाद्यान्न के क्षेत्र में स्थिति कैसी है? आत्मनिर्भर एवं खाद्य अधिशेष वाला देश। उत्पादन के प्रत्येक चक्र के बीच नियमित खपत के साथ आवश्यकताओं के दौरान उपयोग हेतु बफर रिजर्व बनाए रखने के लिए कौन सा खाद्य सुरक्षा संचालन का महत्वपूर्ण पहलू है? भंडारण। एफसीआई ने 2022 से किस भंडारण विधि को चरणबद्ध तरीके से समाप्त कर दिया है? कैप, कवर्ड और प्लिंथ विधि। थोक भंडारण साइलो के हॉपर वॉटन बीन्स में अनाज किसके कारण बहता है? गुरुत्वाकर्षण। साइलो अनाज भंडारण की एक अपेक्षाकृत आधुनिक तकनीक है। लकड़ी या कंक्रीट के बीन्स की तुलना में धातु साइलो में ताप प्रवणता अधिक है, जिससे साइलो के अंदर अधिक नमी पैदा होती है। इसका क्या कारण है? धातुओं की उच्च तापीय चालकता। किस रोग रोधी उपचार द्वारा खाद्यान्नों को संक्रमण से मुक्त रखा जाता है? मेलाथियान और डेल डेल्टा डेल्टामेथ्रिन के द्वारा। किसके द्वारा? घूमन धूमन के माध्यम से उपचार द्वारा खाद्यान्नों को कीटा कीट कीटाणु रहित किया जाता है एल्यूमिनियम फास्फाइड के द्वारा। अपनी भंडारण संरचना के आधुनिकीकरण के एक हिस्से के रूप में एफसीआई हब और स्पोक मॉडल के तहत आधुनिक साइलो भंडारण कितनी क्षमता का बना रहा है? 111 लाख मीट्रिक टन। एफसीआई किसका उपयोग करते हुए एक मल्टी मॉडल परिवहन अप्रोच अपनाता है? रेलवे, सड़क मार्ग एवं जलमार्ग का उपयोग करते हुए। किन उपायों के कार्यान्वयन से वित्त वितरण प्रक्रिया में पारदर्शिता और दक्षता आई है और प्रवासी श्रमिकों को सुरक्षा मिली है? बायोमेट्रिक प्रमाणीकरण और वन नेशन वन कार्ड द्वारा। सहकारिता क्षेत्र में दुनिया की सबसे बड़ी अनाज भंडारण योजना। चलिए देखेंगे इसके बारे में। किसके लिए भरपूर कृषि उत्पादन ने देश के समक्ष कई चुनौतियाँ पेश की हैं? उपभोक्ता आपूर्ति श्रृंखला। किस प्रधानमंत्री द्वारा हरित क्रांति प्रारंभ की गई थी? लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा। सहकारिता क्षेत्र में दुनिया की सबसे बड़ी अनाज भंडारण योजना कब प्रारंभ की गई थी? 31 मई 2023 को। इस योजना के तहत कृषि क्षेत्र से जुड़ी कैसी मूलभूत सुविधाओं की स्थापना की जाएगी? पैक्स के स्तर पर। विकेंद्रीकरण, गोदाम, कस्टम हायरिंग सेंटर, प्रोसेसिंग इकाई, उचित मूल्य पर उत्पाद उपलब्ध कराने वाली दुकानें। इस योजना को कार्य रूप में परिणत करने के लिए केंद्रीय सहकारिता मंत्री के नेतृत्व में किसका गठन किया गया है? एक अंतर मंत्रालयी समिति का। इस योजना को किसके द्वारा कार्यान्वित किया जाएगा? नाबार्ड, केंद्रीय वेयर हाउसिंग निगम, भारतीय खाद्य निगम, राष्ट्रीय सहकारिता विकास निगम के द्वारा। अब देखेंगे खाद्य भंडारण अवसंरचना में उद्यमशीलता के अवसर। वैश्विक स्तर पर CO2 का तीसरा सबसे बड़ा उत्सर्जक क्या है? खाद्य पदार्थों की बर्बादी। अखिल भारतीय स्तर पर भंडारण सुविधाएँ प्रदान करने वाले निकाय कौन से हैं? भारतीय खाद्य निगम, सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन और central rail side warehouse company. किस समिति किस समिति का गठन भारतीय खाद्य निगम के पुनर्गठन के लिए किया गया था? शांता कुमार समिति का। शांता कुमार समिति की सिफारिश क्या थी? उच्च परिचालन दक्षता, क्षेत्र में निजी निवेश सुनिश्चित करने के लिए भंडारण का आधुनिकीकरण। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के तहत किसकी स्थापना में मदद की जाती है? मेगा फूड पार्क, बड़े पैमाने पर कोल्ड चेन संरचनाओं, खाद्य प्रसंस्करण और संरक्षण क्षमताओं की वृद्धि एवं विकास, कृषि प्रसंस्करण क्लस्टरों की। प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यमों का औपचारिकरण पीएमएफएमई योजना का उद्देश्य क्या है? मौजूदा सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यमों को उन्नत करने के लिए वित्तीय, तकनीकी और व्यावसायिक सहायता प्रदान करना। अब देखेंगे भारत को वैश्विक खाद्य बास्केट बनाने हेतु योजनाएँ। वर्ष 2022-23 में भारत की कृषि क्षेत्र में वृद्धि दर रहने का अनुमान क्या है? तीन दशमलव पाँच प्रतिशत। विश्व व्यापार संगठन की उपलब्ध व्यापार सांख्यिकी समीक्षा 2022 के अनुसार वर्ष 2021 में विश्व कृषि भारत व्यापार में भारत के कृषि निर्यात और आयात की हिस्सेदारी है क्रमशः दो दशमलव चार प्रतिशत और एक दशमलव सात प्रतिशत। भारत विश्व कृषि में दूध और दालों के उत्पादन में किस स्थान पर है? प्रथम स्थान पर। भारत फल, सब्जी, गेहूं, चावल के उत्पादन में कौन से स्थान पर है? भारत दूसरे स्थान पर। भारत अनाज और अंडा उत्पादन में किस स्थान पर है? तीसरे स्थान पर। खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र के लिए क्षेत्रीय विनियमनों विनियमनों के अंतर्गत स्वचालित मार्ग के जरिए प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की अनुमति कितनी अनुमति है? सौ प्रतिशत। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना को कब प्रारंभ किया गया था? तीन मई 2017 को। तीन मई 2017 को। एकीकृत कोल्ड चेन और मूल्य संवर्धन अवसंरचना योजना को कब से क्रियान्वित किया जा रहा है? 2008 से। ऑपरेशन ग्रीन का सर्वप्रथम उल्लेख किस बजट बजट भाषण में किया गया था? 2018-19 में। ऑपरेशन ग्रीन की शुरुआत किनके मूल्य श्रृंखला के एकीकृत विकास के लिए की गई है? टमाटर, प्याज एवं आलू। अब हम देखेंगे विज्ञान प्रगति से संबंधित खबरें। इसमें देखेंगे जलवायु शिखर सम्मेलन 2023 के बारे में। संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन के 28वें सत्र कॉप कॉप 28 कॉप 28 का आयोजन कहाँ किया गया है? यूएई के दुबई में। कॉप 28 के सम्मेलन में किस प्रकार के संचालन संबंधी समझौता हुआ? नुकसान एवं क्षति कोष, loss and damage fund. The global climate 2011 से 2020 a decade of accelerate accelerating climate change नामक रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की गई? विश्व मौसम विज्ञान डब्ल्यूएमओ द्वारा। पेरिस समझौते के कार्यान्वयन की निगरानी तथा सहमत लक्ष्यों को प्राप्त करने में हुई सामूहिक प्रगति का मूल्यांकन करने हेतु किसे मूलभूत घटक के रूप में उपयोग किया जा रहा है? Global stock take GST. COP 28 में प्रारंभिक पहल के रूप में 60 से अधिक देशों ने किस प्रतिज्ञा पर हस्ताक्षर किए जो 2022 के स्तर की तुलना में 2050 तक वैश्विक स्तर पर सभी क्षेत्रों में शीतलन संबंधी उत्सर्जन को कम से कम अड़सठ प्रतिशत कम कर सकने में सक्षम होगा? वैश्विक शीतलन प्रतिज्ञा। कोप 28 सम्मेलन के अध्यक्ष देश संयुक्त अरब अमीरात ने 30 बिलियन डॉलर के किस फंड के निवेश की घोषणा की जो जलवायु परिवर्तन की कार्रवाई हेतु तो जारी किया जाएगा? अल्टेरा फंड। भारत कब तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन लक्ष्य प्राप्त करना चाहता है? 2070 तक। वर्ष 2030 तक भारत कितनी गैर जीवाश्म ईंधन ऊर्जा क्षमता बढ़ाना चाहता है? 500 गीगावाट। भारत का लक्ष्य 2030 तक कार्बन अर्थव्यवस्था की तीव्रता को 2005 के स्तर से कितना कम करना करना कितना कम करना है? 45 प्रतिशत। भारत का लक्ष्य 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा से कितनी ऊर्जा आवश्यकताओं को पूरा करना है? माइनस पचास प्रतिशत। कोप 28 में कौन सा नया कदम उठाया गया जिसका मकसद अलग अलग क्षेत्रों को पर्यावरण के प्रति कुछ अच्छा करने हेतु प्रोत्साहित करना है? ग्रीन क्रेडिट इनिशिएटिव जीसी ए जी सी आई। यहाँ देखिए माइनस पचास नहीं है, सिर्फ पचास प्रतिशत है। भारत एवं फ्रांस ने अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा गठबंधन की शुरुआत कब की है? 2015 में। अब देखेंगे इसरो की नज़र ब्लैक होल पर। एक जनवरी 2024 को इसरो ने 10 अन्य उपग्रहों के साथ P S L V C fifty eight के माध्यम से किस सैटेलाइट का प्रक्षेपण किया? देश का पहला एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट एक्सपोसैट। एक्सपोसैट अभियान विशेष रूप से किसकी जानकारी जुटाने के लिए तैयार किया गया मशीन है? एक्सरे स्रोतों की। एक्सपोसैट मिशन के माध्यम से अमेरिका के बाद एक्सरे स्रोतों की जानकारी जुटाने हेतु सैटेलाइट भेजने वाला दूसरा देश कौन सा है? भारत। एक्सपोसैट मिशन अगले पाँच साल तक 650 किलोमीटर की ऊंचाई पर पृथ्वी की निचली कक्षा में रहकर ब्लैक होल के अलावा क्वासर एवं न्यूट्रॉन तारों समेत ब्रह्मांड के कितने सबसे चमकीले ज्ञात स्रोतों का अध्ययन करेगा? 50। बिग बैंग महाविस्फोट की घटना कब हुई थी? करीब एक तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पूर्व। एक्सपो एक्सपोसैट में कौन ऐसे दो उपकरण हैं जो एक्सरे स्रोतों को पकड़ सकते हैं? पोलरीमीटर इंस्ट्रूमेंट इन एक्सरे यानी पॉलिक्स यू और सेकंड यू आर राव उपकेंद्र उपग्रह केंद्र बेंगलुरु द्वारा बनाया गया एक्सरे स्पेक्ट्रोस्कोपी एंड टाइमिंग यानी एक्सपेक्ट। एक्सरे उत्सर्जित करने वाले क्वासर या न्यूट्रॉन तारे कैसे क्षेत्र में होते हैं? अत्यधिक तीव्रता वाले चुंबकीय क्षेत्र में। इसरो के अनुसार एक्सपोसैट उपग्रह का लक्ष्य क्या है? सुदूर अंतरिक्ष से आने वाली गहन एक्सरे का पोलराइजेशन यानी ध्रुवीकरण का पता लगाना। तारे में विस्फोट के बाद उसके बचे अत्यधिक द्रव्यमान वाले हिस्से को क्या कहा जाता है? न्यूट्रॉन तारे। हब्बल और जेम्स वेब टेलीस्कोप में मुख्य अंतर क्या है? हब्बल अल्ट्रावायलेट और इंफ्रारेड किरणों के माध्यम से सिर्फ दृश्यमान प्रकाश देख सकता है, जबकि जेम्स धूल से बनी कॉस्मिक बादलों के पार भी देख सकता है। वह जगह पॉइंट जहां सूर्य और पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल एक दूसरे को संतुलित करते हैं, लैग्रेंज पॉइंट। इसरो का सूर्य मिशन आदित्य वन कहाँ तैनात किया गया है? लैग्रेंज पॉइंट वन पर। सापेक्षता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? आइंस्टीन आइंस्टाइन ने। सूर्य से कई गुना ज़्यादा द्रव्यमान वाले बड़े तारों का अंत उनमें हुए प्रचंड विस्फोट से होता है, इसे क्या कहते हैं? सुपरनोवा। न्यूट्रॉन तारे का द्रव्यमान हमारे सूर्य के द्रव्यमान का होता है लगभग एक दशमलव चार गुना। ऐसा न्यूट्रॉन तारा जो हमारे सूरज जितना बड़ा हो तो सुपरनोवा विस्फोट के बाद वह तारा बन जाता है श्वेत बामन व्हाइट ड्वार्फ। ब्लैक होल से कोई बा, प्रकाश बाहर नहीं निकलता, इसलिए उनका पता लगाना आसान नहीं है। खगोल विज्ञान इसके लिए किस तकनीक का इस्तेमाल करते हैं?
बाइनरी तकनीक। बाइनरी तकनीक क्या है? वह तकनीक जिससे यह देखने की कोशिश की जाती है कि कोई ग्रह या तारा किसी ऐसे पिंड के चक्कर तो नहीं लगा रहा है जो दिखाई नहीं पड़ रहा है। अब देखेंगे आत्मनिर्भरता की ओर तेजस का तेज। एक सीट वाले और एक जेट इंजन वाले हल्के विमान तेजस को किसके द्वारा तैयार किया गया है? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। रक्षा मंत्रालय द्वारा, रक्षा मंत्रालय समय समय पर ऐसे कलपुर्जों और कंपोनेंट्स की सूची जारी करती है जिसको सिर्फ घरेलू कंपनियों से ही खरीदा जा सकता है। इस सूची को क्या कहा जाता है? सकारात्मक स्वदेशीकरण सूची PIL। 155 millimetre artillery gun system क्या है? धनुष। आकाश क्या है? Surface to air missile system. Bharat के मेन बैटल टैंक का नाम क्या है? अर्जुन। रक्षा उद्योग के आधुनिकीकरण में योगदान के लिए सरकार द्वारा कौन सी पहल शुरू की गई है? रक्षा उत्कृष्टता के लिए नवाचार आईडेक्स पहल। किस फ्रेमवर्क के तहत रक्षा क्षेत्र की जरूरतों को पूरा करने के लिए स्टार्टअप को 10 करोड़ रुपए तक सरकार द्वारा आर्थिक सहायता प्रदान की, किया जाता है? iDEX prime. Make in India पहल के उद्देश्यों के अनुरूप भारत सरकार ने रक्षा निर्यात को प्रोत्साहित के लिए किसकी स्थापना की है? निर्यात संवर्धन परिषद ईपीसी की। किस नीति के तहत 2000 करोड़ रुपए से अधिक के अनुबंध जीतने वाले विदेशी ओईएम को ऑफसेट के रूप में भारतीय व्यवसायों में अनुबंध का कम से कम 30% निवेश करना आवश्यक होगा? रक्षा ऑफसेट नीति। सिपरी द्वारा जारी एक अध्ययन रिपोर्ट के अनुसार आत्मनिर्भर हथियार उत्पादन क्षमताओं में भारत 12 हिंद प्रशांत देशों में किस स्थान पर है? चौथे स्थान पर। अब देखेंगे मेट्रो के बारे में। विश्व की सबसे पुरानी रेलवे सुरंग वर्ष सत्रह सौ तिरानवे में बनी थी। यह कहाँ अवस्थित है? फ्रिचली सुरंग इंग्लैंड में। विश्व की सबसे पहली जल के अंदर बनी रेलवे सुरंग कौन सी थी? थेम्स टनल। ये कहाँ थी? लंदन में। विश्व की सबसे लंबी सामान्य रेलवे एवं दोहरी लाइन की सबसे लंबी रेल सुरंग कौन सी है? गोटाहर्ट गोटहार्ड बेस सुरंग स्विट्जरलैंड। जल या समुद्र के अंदर बनी विश्व की सबसे लंबी रेलवे सुरंग कौन सी है? शिकान सुरंग जापान। शिकान सुरंग किसे जोड़ती है? होन्शू द्वीप तथा होक्कैडो द्वीप को। भारत की सबसे पहली रेल सुरंग कौन सी है जो मुंबई में ठाणे स्टेशन के पास मौजूद है? पारसिक रेल सुरंग। भारतीय रेल की सबसे लंबी रेल सुरंग कौन सी है? पीर पंजाल रेल सुरंग ग्यारह दशमलव दो सौ पंद्रह किलोमीटर। भारत की सबसे गहरी रेल सुरंग कौन सी है जो 45 मीटर की गहराई पर बनी है? राजीव चौक स्टेशन, दिल्ली मेट्रो। वर्ष अठारह सौ तिरपन में भारत में पहली रेलगाड़ी मुंबई से एवं वर्ष अठारह सौ चौवन में दूसरी रेलगाड़ी कहाँ से चली थी? हावड़ा से। भारतीय रेल का सत्तरवां क्षेत्रीय रेलवे का दर्जा किसे मिला था? कोलकाता मेट्रो रेलवे को। किस नदी के नीचे भारत में पहली बार अंडर वाटर ट्रेन चली है? हुगली नदी में।
अब देखेंगे मोटे अनाज से संबंधित खबरें। भारत के विश्व में, भारत का विश्व में मोटे अनाज के उत्पादन में कौन सा स्थान है? पहला। भारत विश्व एवं एशिया के कुल श्री अन्नों के उत्पादन में कितना योगदान देता है? क्रमशः बीस प्रतिशत एवं अस्सी प्रतिशत। संयुक्त राष्ट्र ने सत्रह सूत्रीय सतत विकास के लक्ष्यों की घोषणा कब की? वर्ष 2015 में। मोटे अनाज डायबिटीज प्रतिरोधी होते हैं, इसका क्या कारण है? कम ग्लाइसेमिक सूचकांक। खाद्य एवं पोषण सुरक्षा हेतु मोटे अनाजों एवं प्राचीन अनाजों पर अनुसंधान एवं जागरूकता के लिए भारत की कौन सी पहल है? Maharishi millets and other ancient grains international research initiative. भारतीय कदन्न अनुसंधान संस्थान कहाँ है? हैदराबाद में। मोटे अनाज छोटे दाने वाले किस कुल के खाद्यान्न हैं? पोएसी कुल के। भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को। फसलों के औषधि एवं पोषणीय गुणों के किसकी सहायता से सिद्ध किया जाता है? ओमिक्स की सहायता से। अब देखेंगे अलसी। अलसी के बारे में। अलसी का वैज्ञानिक नाम क्या है? लाइनम यूसीटेटिसिमम, यूसीटेटिसिमम। अलसी किस कुल का एक वर्षीय पौधा है? लाइनेसी का। अलसी के तेल में प्रचुर मात्रा में क्या पाया जाता है? लिलो लिनोलेली लिनोलेनिक अम्ल। अलसी के तने से प्राप्त रेशे को किस नाम से जाना जाता है? Linen fibre. संपूर्ण विश्व का लगभग अस्सी प्रतिशत अलसी उत्पादन कहाँ होता है? कनाडा में। विश्व में क्षेत्रफल एवं उत्पादन की दृष्टि से भारत का अलसी उत्पादन करने वाला करने वाले देशों में कौन सा स्थान है? क्रमशः प्रथम और चौथा। क्षेत्रफल एवं उत्पादन की दृष्टि से अलसी कृषि में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? Madhya Pradesh. Omega three fatty acid का पृथ्वी पर सबसे बड़ा स्रोत क्या है? अलसी। अलसी में कौन से लिग्निन पाए जाते हैं? एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटीफंगस, कैंसर रोधी। अलसी में मिलने वाले एंटीऑक्सीडेंट किसमें किसमें सहायक है? हार्मोन को नियंत्रित करने एवं कोशिकाओं को स्वस्थ रखने में। रोग पैदा करने वाले सूजन को कौन कम करता है? फाइटो एस्ट्रोजन। केंद्रीय कटाई उपरांत अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ है? लुधियाना। मृदा जनित रोगों से बचाव हेतु मृदा में कौन से फफूंदनाशक का प्रयोग किया जा सकता है? ट्राइको ट्राइकोडर्मा कोडर्मा ट्राइकोडर्मा विरिडी विरिडी। कीटों को आकर्षित करने के लिए क्या लगाया जाता है? Pheromone trap. अब देखेंगे न्यूट्री जीनोमिक्स। मानव जीनोम, मानव पोषण और स्वास्थ्य के बीच संबंधों का अध्ययन करने वाला कौन सा विज्ञान है? न्यूट्रीजीनोमिक्स। विटामिन सी की कमी के परिणामस्वरूप कौन सा रोग होता है? स्कर्वी। प्रेडर विली सिंड्रोम एक बीमारी है जिसका सबसे विशिष्ट कारक क्या है? अतृप्त भूख। उच्च रक्तचाप के लिए कौन सा आहार एक उत्तरदायी कारक है? Sodium chloride. अब देखेंगे हम बायोसेंसर के बारे में।
एक स्वनिहित एकीकृत उपकरण जो एक जैविक पहचान तत्व का उपयोग करके विशिष्ट मात्रात्मक या अर्धमात्रात्मक विश्लेषणात्मक जानकारी प्रदान करने में सक्षम है, जो एक ट्रांसड्यूसर तत्व के साथ सीधे संपर्क में होता है, क्या कहा जाता है? बायोसेंसर। बायोसेंसर में प्रयुक्त ट्रांस ट्रांसड्यूसर क्या कहलाते हैं? इलेक्ट्रॉनिक उपकरण। बायोसेंसर जैव रासायनिक सूचना को किसमें परिवर्तित करते हैं? विद्युत सूचना में। उत्प्रेरक बायोसेंसर किस प्रकार के जैव घटक का प्रयोग करता है? एंजाइम, सूक्ष्मजीव। एफिनिटी बायोसेंसर जैव घटक के रूप में किसका प्रयोग करता है? एंटीबॉडीज, न्यूक्लिड, न्यूक्लिक एसिड। अब हम देखेंगे पीटी पॉइंटर। इसमें 2024 की प्रारंभिक परीक्षा हेतु महत्वपूर्ण। इसमें हम देखेंगे प्राचीन इतिहास। प्राचीन इतिहास के बारे में देखेंगे। पुराणों के रचनात्मक रचनाकार लोमश या इनके पुत्र उग्र श्रवा को माना जाता है। विष्णु पुराण मौर्यवंश, मत्स्य पुराण आंध्र सातवाहन तथा वायु पुराण गुप्त वंश से संबंधित है। भारत में मानव संबंधी पहला प्रमाण नर्मदा घाटी में मिला है। लोथल एवं सुरकोतदा सिंधु सभ्यता का बंदरगाह था तथा जुते खेतों का साक्ष्य कालीबंगन से मिला है। मनके बनाने के कारखाने लोथल एवं चन्हुदड़ों में मिले हैं। प्रथम जैन समिति का आयोजन पाटलिपुत्र में तथा द्वितीय संगीति का आयोजन बलबी में किया गया। जैन धर्म आत्मा को मानता है तथा पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करता है। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया, जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन कहा गया। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए हैं। बौद्ध धर्म में तीन बौद्ध धर्म में त्रिरत्न है, बुद्ध, धम्म और संघ। चतुर्थ बौद्ध संगीत के बाद बौद्ध धर्म हीनयान एवं महायान में विभाजित हो गया। महायान का आदर्श बोधिसत्व है। अशोक के शिलालेखों की खोज पाट पाद्रेटी फेनथेलर ने की तथा पढ़ने में सफलता जेम्स प्रिंसेप को मिली। मास्की गुर्जरा अभिलेख में अशोक का नाम उल्लेख है। मेगास्थनीज के अनुसार मौर्यकाल में नगर प्रशासन की देखरेख तीस सदस्यों की समिति करती थी, जो छह समितियों में विभाजित थी। मेगास्थनीज के अनुसार एग्रोनोमोई मार्ग निर्माण का अधिकारी था। सातवाहनों के समय सर्वाधिक सिक्के सीसा के बने थे। ब्राह्मणों की भूमि अनुदान देने की प्रथा का आरंभ सातवाहनों ने किया, जिसका उल्लेख नाना घाट अभिलेख में मिलता है। कुषाणों ने सोने के सर्वाधिक शुद्ध सिक्के जारी किए। गांधार एवं मथुरा शैली का विकास कनिष्क के शासनकाल में हुआ। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमारगुप्त ने की। गुप्त काल में ही आर्यभट्ट ने आर्यभट्टियम एवं सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ लिखे। अब हम देखेंगे मध्यकालीन इतिहास। कुतुबुद्दीन ऐबक को अपनी असीम उदारता के लिए लाख बख्श कहा गया, क्योंकि ये लाखों का दान करता था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब कुबत उल इस्लाम मस्जिद दिल्ली तथा अढ़ाई दिन का झोपड़ा झोपड़ा अजमेर में बनवाया। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में मंगोलों के सर्वाधिक छह आक्रमण हुए। इस आक्रमण से निपटने के लिए उसने रक्त एवं तलवार की नीति अपनाई। खजाइनुल फुतूह में अमीर खुसरो ने अलाउद्दीन को विश्व का सुल्तान, पृथ्वी के शासकों का सुल्तान, जनता का चरवाहा जैसी उपाधियों से विभूषित किया। जौनपुर के सरकी सुल्तानों ने कुछ मस्जिदें निर्मित करवाई, जैसे अटाला मस्जिद, फोर्ट मस्जिद, झंझरी मस्जिद, जामा मस्जिद तथा लाल दरवाजा प्रमुख है। जौनपुर की मस्जिदों में मीनारों का अभाव है। रामानुज ने विशिष्टाद्वैत दर्शन का प्रतिपादन किया। निम्बार्क का द्वैत द्वैताद्वैत दर्शन में विश्वास था तथा माधवाचार्य ने द्वैतवाद का प्रतिपादन किया। देवराय प्रथम के शासनकाल में इतावली यात्री निकोलो डी कोंटी ने विजयनगर की यात्रा की। देवराय द्वितीय के समय फारसी राजदूत अब्दुल रज्जाक ने विजयनगर की यात्रा की थी। कृष्णदेव राय ने तेलुगु ग्रंथ आमुक्ता माल्यद की रचना की। इसके दरबार में तेलुगु विद्वान रहते थे जिन्हें अष्टदिग्गज कहा जाता था। कृष्णदेव राय के शासनकाल में पुर्तगाली यात्री डोमिंग पायस तथा बारबोसा ने यात्रा की थी। अकबर ने धर्म सहिष्णु नीति के तहत पंद्रह में दास प्रथा तथा पंद्रह में तीर्थ यात्रा कर तथा पंद्रह में जजिया कर को समाप्त कर दिया। अकबर ने लड़के एवं लड़कियों की विवाह की आयु क्रमशः सोलह वर्ष एवं चौदह वर्ष निर्धारित की। शाहजहाँ के समय उत्तराधिकार के लिए युद्ध हुआ जो क्रमशः है बहादुरपुर का युद्ध चौदह फरवरी सोलह सौ अट्ठावन को, धर्मत का युद्ध पंद्रह अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन को, सामूगढ़ का युद्ध उनतीस मई सोलह सौ अट्ठावन को, खजुआ का युद्ध पाँच जनवरी पाँच जनवरी सोलह सौ उनसठ को तथा देवराई का युद्ध तेरह मार्च उन्नीस सोलह सौ उनसठ। दादा सिको दारा शिकोह ने मज्म उल बहरीन की रचना की तथा उपनिषदों का सिर्र ए सिर्र ए अकबर नाम से फारसी में अनुवाद कराया, जिसमें हिंदू और इस्लाम धर्म को एक ही ईश्वर की प्राप्ति के दो मार्ग बताया गया है। दारा ने स्वयं तथा काशी के कुछ संस्कृत पंडितों की सहायता से बावन उपनिषदों का सिर्र अकबर नाम से फारसी में अनुवाद कराया। मनसब कोई पदवी या पद संज्ञा नहीं थी, वरन यह किसी अमीर की स्थिति का बोध कराती थी। इस प्रकार मनसब का अर्थ पद या श्रेणी था। अबुल फजल ने तैंतीस श्रेणियों के मनसब का उल्लेख किया था।
अब देखेंगे आधुनिक इतिहास। 1608 में कैप्टन हॉकिंस ने ब्रिटेन के सम्राट जेम्स प्रथम का अकबर के नाम पत्र लेकर 1609 में मुगल शासक जहांगीर के दरबार में आगरा पहुंचा। 1615 में जहांगीर के दरबार में जेम्स प्रथम के दूत के रूप में सर थॉमस रो आया। अठारह सौ सड़सठ में इंग्लैंड डेब्ट डेप्ट टू इंडिया लेख में दादा भाई नौरोजी ने धन के बहिर्गमन का सिद्धांत सर्वप्रथम प्रतिपादित किया। दादा भाई नौरोजी ने poverty and un British rule in India 1901, the want and means of India 1870, on the commerce of India 1871 में इसका उल्लेख किया है। अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्र राष्ट्रवादी कांग्रेस ने कलकत्ता अधिवेशन में सर्वप्रथम धन बहिर्गमन के सिद्धांत को स्वीकार किया।
स्थायी बंदोबस्त भू राजस्व व्यवस्था लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा प्रारंभ की गई, जो बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तरी कर्नाटक तथा उत्तर प्रदेश के केवल गाजीपुर एवं वाराणसी क्षेत्र में लागू किया गया। इसके तहत सत्रह सौ चौरानवे में सनसेट लॉ पारित किया गया था। वायसराय कर्नल कर्जन ने एक रेलवे बोर्ड का गठन किया और थॉमस रॉबर्टसन को अपने रॉबर्टसन को पहले रेलवे आयुक्त के पद पर नियुक्त किया। मैके समिति, इंचकेप समिति, एकवर्थ समिति, पोप समिति, राल्फ वाजहुड समिति रेलवे से संबंधित समितियां हैं। बंगाल में सन्यासी विद्रोह हुआ, जिसका उल्लेख बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ में किया है। जॉर्ज कैंपबेल आयोग, स्टैची आयोग जिसे अकाल पर राजकीय आयोग भी कहते हैं, इसके अलावा लायल आयोग तथा मैकडोनल्ड डोनल आयोग भी अकाल से संबंधित आयोग हैं। वारेन हेस्टिंग्स बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बना तथा इसने क्लाइव की द्वैत शासन प्रणाली को सत्रह सौ बहत्तर में समाप्त किया। हेस्टिंग्स के काल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह सौ पचहत्तर से बयासी एवं द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से चौरासी में हुआ। हेस्टिंग्स के कार्यकाल में सर विलियम विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की। अठारह सौ तेरह ईस्वी के चार्टर एक्ट के अनुसार भारतीय व्यापार पर कंपनी का एकाधिकार समाप्त कर दिया गया, यद्यपि चाय के व्यापार एवं चीन के साथ व्यापार पर एकाधिकार बना रहा। अठारह सौ तैंतीस ईस्वी के चार्टर एक्ट में चाय एवं चीन के व्यापार का एकाधिकार भी समाप्त कर दिया गया। राजा राममोहन राय ने अठारह सौ नौ में फारसी में एक गिफ्ट टू मोनोइस्ट मोनोइस्ट्स तथा अठारह सौ चार में तोहफत उल मुवाहिदीन नामक पुस्तक लिखी। अठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्म समाज की स्थापना की, जो अठारह सौ उनतीस में ब्रह्म समाज हो गई। प्रार्थना समाज की स्थाप प्रार्थना सभा की स्थापना अठारह सौ सड़सठ में डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग एवं महादेव गोविंद राना रानाडे ने की थी। रानाडे ने विधवा पुनर्विवाह समिति तथा दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना की। नेटिव मैरिज एक्ट अठारह सौ बहत्तर में केशव चंद्र सेन के प्रयत्नों से पारित हुआ। एज ऑफ कॉन्सेप्ट एक्ट अठारह सौ इक्यानवे में बी एम मालाबारी तथा शारदा एक्ट अठारह सौ उनतीस में हरविलास शारदा के प्रयत्नों से पारित हुआ था। महाराष्ट्र में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व बाल गंगाधर तिलक, दिल्ली में सर सैयद हैदर खां, आंध्र प्रदेश में हरि सर्वोत्तम राय, मद्रास में चिदम्बरम पिल्लई ने किया था। करलाई सर्कुलर स्वदेशी आंदोलन से संबंधित था। लखनऊ अधिवेशन 1916 में लखनऊ में आयोजित हुआ, जिसकी अध्यक्षता अंबिकाचरण मजूमदार ने की थी। उग्रवादी विचारधारा के लोगों का तिलक एवं बेसेंट के प्रयासों से कांग्रेस में पुनः प्रवेश हुआ तथा कांग्रेस एवं लीग के मध्य पृथक निर्वाचन मंडल के मुद्दे पर समझौता हुआ। जलियांवाला बाग हत्याकांड घटना 13 अप्रैल 1919 को जनरल डायर द्वारा हुआ। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में गांधी जी ने कैसर ए हिंद की उपाधि, रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड एवं सर की उपाधि तथा शंकरन नायर ने गवर्नर जनरल के काउंसिल से इस्तीफा दे दिया।
स्वराज दल की स्थापना 1 जनवरी 1923 को की गई, जिसके अध्यक्ष सी आर दास और सचिव मोतीलाल नेहरू नियुक्त हुए। फरवरी 1924 ईस्वी को गांधी दास पैक्ट संपन्न हुआ। दांडी मार्च 12 मार्च 1930 को साबरमती से प्रारंभ हुआ, जिसे 24 दिन के उपरांत 6 अप्रैल को गांधी जी ने नमक बनाकर तोड़ा। दांडी मार्च के अवसर पर विदेशी पत्रकार बेव मिलर साबरमती के आश्रम में रुका था। गांधी जी की गिरफ्तारी के पश्चात अब्बास तैयबजी और उसके बाद सरोजिनी नायडू द्वारा आंदोलन का नेतृत्व किया गया। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन लंदन के सेंट जेम्स जेम्स पैलेस में आयोजित हुआ। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए गांधी जी एकमात्र कांग्रेस के प्रतिनिधि थे। राष्ट्रीय आयोजन समिति 1938 ईस्वी में हरिपुरा में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सम्मेलन में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में नियुक्त हुई। A plan for plan for economic development in India, जिसे बम्बई के आठ प्रमुख उद्योगपतियों ने मिलकर तैयार किया, इसे बॉम्बे प्लान 1944 भी कहा जाता है। इसके अध्यक्ष जे आर डी टाटा तथा उपाध्यक्ष दामोदर दास बिरला थे, इसलिए इसे टाटा बिरला प्लान भी कहते हैं। गांधीवादी योजना श्रीमन नारायण अग्रवाल द्वारा 1944 में तैयार किया गया। अब देखेंगे भूगोल से संबंधित। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा बांग्लादेश के साथ, जबकि सबसे छोटी सीमा अफगानिस्तान के साथ है। भारत बांग्लादेश के साथ सबसे लंबी सीमा पश्चिम बंगाल राज्य की है। हिमालय में उत्तर से दक्षिण की ओर क्रमशः काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और धौलाधर श्रेणी है। कश्मीर घाटी बृहत हिमालय व पीर पंजाल के मध्य स्थित है, जो सरोवरी मैदान का उदाहरण उदाहरण है। मध्य भारत की पहाड़ियों का पश्चिम से पूर्व क्रम इस प्रकार है: सतपुड़ा, महादेव, मैकाल और छोटा नागपुर। मरखा घाटी लद्दाख में स्थित है, जुकू घाटी नागालैंड में, शांगला घाटी हिमाचल प्रदेश में स्थित है, शांत घाटी केरल में नीलगिरि पहाड़ियों में स्थित पालघाट में है। हिमनद बड़े बड़े हिमखंडों को कहते हैं जो अपने ही भार के कारण नीचे की ओर खिसकते रहते हैं, इन्हें हिमानी भी कहते हैं। सियाचिन हिमनद लेह तथा नुब्रा घाटी के उत्तर में स्थित है। भारत की तटरेखा सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर लंबी है। भारत के नौ राज्य तटरेखा से लगे हैं, जिनमें सबसे लंबी तटरेखा गुजरात की है। गंगा नदी पूर्ववर्ती अपवाह का उदाहरण है। अलकनंदा एवं भागीरथी नदियों के संगम पर स्थित देवप्रयाग है। इसी संगम स्थल के बाद से नदी को गंगा के नाम से जाना जाता है। बंगाल डेल्टा मोरीबंद डेल्टा का उदाहरण है। हुंडरू जलप्रपात रांची के पास स्वर्ण रेखा पर स्थित है। चित्रकूट जलप्रपात को भारत का नियाग्रा जलप्रपात के तौर पर माना जाता है, जो इंद्रावती नदी पर स्थित है। भारत में मानसून की उत्पत्ति दक्षिण पश्चिम पवन द्वारा होता है। भारत के उत्तरी मैदानों में शीत ऋतु में होने वाले होने वाली वर्षा पश्चिमी विक्षोभों द्वारा होती है। काली मृदा को स्वतः कृषि मिट्टी कहा जाता है। काली मृदा को काली कपासी मृदा तथा रेगुर मृदा के नाम से भी जाना जाता है। नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर परियोजना है। इसी नदी पर ओमकारेश्वर परियोजना भी है। गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध तथा जवाहर सागर बांध चंबल नदी पर अवस्थित है। भारत में सबसे महत्वपूर्ण संयुक्त सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त रॉक तंत्र धारवाड़ है। बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। कालाहांडी खनन क्षेत्र इसके लिए प्रसिद्ध है। बलुआ पत्थर एक परतदार चट्टान है क्योंकि यह पानी के नीचे बनती है। परतदार या अवसादी चट्टानों में जीवों के अवशेष एवं वनस्पतियों के अंश पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं। माउंट कोटोपैक्सी विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है। मोनो मोना लोआ एक सक्रिय ज्वालामुखी है जो हवाई द्वीप में स्थित है। सारगैसो सागर उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित एक क्षेत्र है। यहाँ पर सारगैसो नामक वनस्पति की विशिष्टता है। फॉकलैंड, लेब्राडोर तथा कनारी ठंडी धारा है। मोजाम्बिक एवं अगुलहास गर्म धारा है। ज्वार भाटा सूर्य एवं चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल तथा पृथ्वी पर उत्पन्न होने वाला अभिकेंद्रीय एवं अपकेंद्रीय बल के कारण उत्पन्न होता है। पृथ्वी पर प्रत्येक 24 घंटे घंटों में दो बार ज्वार, दो बार भाटा का अनुभव किया जाता है। अब देखेंगे मैरियाना, सॉरी इसी में है ये मैरियाना या चैलेंजर गर्त प्रशांत महासागर में स्थित विश्व का सबसे गहरा गर्त है। इसके अलावे इसके अलावा डाय डायामेंटिना गर्त हिंद महासागर, प्यू प्यूर्टो रिको गर्त अटलांटिक महासागर तथा यूरेशियन बेसिन अंटार्कटिक महासागर में स्थित है। भारत में कुल आठ राज्यों में से कर्क रे आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। कर्क रेखा पर पड़ने वाले राज्य गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम है। अब देखेंगे राज्य व्यवस्था से संबंधित खबरें। संविधान की प्रस्तावना में संप्रभुता, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य, न्याय स्वतंत्रता, न्याय स्वतंत्रता, समता एवं बंधुत्व को मुख्य रूप से शामिल किया गया है। भारतीय संविधान में तीन प्रकार के न्याय में सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक एवं पांच प्रकार की स्वतंत्रता में विचार, अभिव्यक्ति, धर्म, विश्वास एवं उपासना का तथा दो प्रकार की समानता में प्रतिष्ठा एवं अवसर का उल्लेख है। अब यहाँ पे देख लीजिए इसको, तीन प्रकार के न्याय कौन कौन से, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक। पांच प्रकार की स्वतंत्रता कौन कौन सी है, विचार, अभिव्यक्ति, धर्म, विश्वास और उपासना। दो प्रकार की समानता कौन कौन सी है, प्रतिष्ठा एवं अवसर का उल्लेख। भारत की शासन प्रणाली संसदात्मक है। इसमें कार्यपालिका विधायिका द्वारा नियंत्रित होती है। यह ब्रिटिश संसदीय प्रणाली से इस बात में भिन्न है कि भारत में न्यायिक पुनर्विलोकन की प्रणाली है। संविधान की तीसरी अनुसूची शपथ एवं प्रतिज्ञान के प्रारूप से संबंधित है। भारत के राष्ट्रपति द्वारा शपथ एवं प्रतिज्ञान का प्रारूप अनुच्छेद साठ में दिया गया है, यह तीसरी अनुसूची में नहीं है। चतुर्थ अनुसूची राज्य संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राज्यसभा में स्थानों के आवंटन तथा सातवीं अनुसूची संसद एवं राज्य विधानसभाओं द्वारा बनाई जाने वाली विधियों की विषय सूची से संबंधित है। भारतीय संविधान कुल 25 भागों में विभाजित है। भारतीय संविधान में भाग नौ स्तरीय पंचायतों से संबंधित है। सहकारी समितियों का उल्लेख भाग नौ सब ख में तथा भाग चौदह क में अभि अधिकरणों का उल्लेख है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद सत्रह अस्पृश्यता उन्मूलन से संबंधित है। संविधान के अनुच्छेद 21 निजता के अधिकार को संरक्षित करता है। प्रत्यक्ष बंदीकरण नियम के अंतर्गत एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए तीन माह के लिए बंदी बनाया जा सकता है। संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक सर्वोच्च न्यायालय है। बंदी प्रत्यक्षीकरण को किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता का महानतम रक्षक माना जाता है। जब उच्च जब सर्वोच्च न्यायालय किसी व्यक्ति या संस्था को उसके दायित्व के निर्वहन हेतु तो लेख जारी करता है तो उसे परमादेश कहते हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्व अनुच्छेद 36 से इक्यावन को शामिल करने का उद्देश्य सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना है। नीति निदेशक तत्व को सम्मिलित करने की प्रेरणा आयरलैंड के संविधान से प्राप्त हुई है। नीति निदेशक तत्व में सहकारी समितियों के संवर्धन की चर्चा संविधान के अनुच्छेद तैंतालीस बी में है, जिसमें इसमें अनुच्छेद चवालीस समान नागरिक संहिता से संबंधित है। मूल कर्तव्य अनुच्छेद इक्यावन का संविधान के भाग चार क में उल्लिखित है। मूल कर्तव्य स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवें संविधान संशोधन संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया। संविधान के अनुच्छेद तिरपन के अंतर्गत संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। अनुच्छेद इकसठ राष्ट्रपति पर महाभियोग से संबंधित है। अनुच्छेद 108 के अंतर्गत संसद के दोनों सदनों की बैठक राष्ट्रपति बैठक राष्ट्रपति द्वारा आहूत की जाती है। राष्ट्रपति का अभिभाषण केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा केंद्रीय मंत्रिमंडल तैयार करता है। संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग अनुच्छेद तीन सौ बावन में एकमात्र बार प्रयोग हुआ है, ओनली एक बार एक बार। संविधान के अनुच्छेद पिचहत्तर सब क्लॉज तीन के अनुसार मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास लाने के लिए लोकसभा के कम से कम पचास सदस्यों की आवश्यकता होती है। संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर सब क्लॉज एक के अनुसार राष्ट्रपति भारत सरकार के विधि सलाहकार महान्यायवादी की नियुक्ति करता है। अनुच्छेद अट्ठासी के अंतर्गत भारत के महान्यायवादी को संसद की बैठकों में भाग लेने एवं बोलने का अधिकार है, परंतु मत देने का अधिकार नहीं है। अनुच्छेद 148 सब क्लॉज एक के अंतर्गत भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है तथा कार्यकाल छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले हो होता है। जीवी मावलंकर प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे जिनके विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाया गया। देखेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था। जल जीवन मिशन योजना का शुभारंभ अगस्त 2019 में हुआ। जल जीवन मिशन योजना का उद्देश्य क्रियात्मक जल नल जल कनेक्शन द्वारा दीर्घकालिक आधार पर 55 लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन पाइपलाइन द्वारा प्रत्येक ग्रामीण घर को पेयजल सुनिश्चित करना है। इसका लक्ष्य राज्यों की साझेदारी से 2024 तक प्रत्येक ग्रामीण घर को उपचारित जल उपलब्ध कराना है। मानव विकास सूचकांक को 1990 में यूएनडीपी के अर्थशास्त्री महबूब उल हक, उनके सहयोगी ए के सेन तथा सिंगर हैंस द्वारा विकसित किया गया। मानव विकास सूचकांक तीन चरणों पर आधारित, नंबर एक स्वास्थ्य, नंबर दो शिक्षा, नंबर तीन जीवन स्तर। यूएनडीपी ने उन्नीस सौ पचानवे में लैंगिक विकास सूचकांक जीडीआई तथा लैंगिक सशक्तिकरण माप जीईएम तथा उन्नीस सौ सत्तानवे में मानव गरीबी सूचकांक एचपीआई विकसित किया था। 2010 में बहुआयामी गरीबी सूचकांक एमपीआई विकसित किया गया है। भारत में निर्धनता रेखा निम्नलिखित दो आधारों पर परिभाषित की जाती है। किसी व्यक्ति के दो आधारों पर परिभाषित की जाती है, वो दो, दो आधार कौन कौन से हैं? किसी व्यक्ति के लिए पोषाहार के न्यूनतम स्तर का निर्धारण, न्यूनतम पोषाहार की लागत का निर्धारण। लॉरेज वक्र और गिनी गुणांक आय असमानता की माप में प्रयुक्त विधियां हैं। अमर्त्य सेन ने head count ratio, poverty gap तथा गरीबी के वितरण तीनों को समन्वित करके अपना दृष्टिकोण प्रस्तुत किया। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना को आवासन एवं शहरी विकास मंत्रालय द्वारा अक्टूबर 2020 में शुरू किया गया। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के तहत स्ट्रीट वेंडर्स को लॉकडाउन के दौरान खोई हुई आजीविका फिर से शुरू करने हेतु तो एक वर्ष के लिए दस हज़ार रुपये का पूंजी ऋण की व्यवस्था सरकार द्वारा की जाती है। भारत प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना को 10 सितंबर 2020 को डिजिटल रूप से शुरुआत की गई। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना को 2020-21 से 2025 तक पाँच वर्ष के लिए लागू किया गया। इसका उद्देश्य मत्स्य पालन क्षेत्र का पोषणीय विकास करना है। आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत को 2021 में केंद्रीय बजट में घोषित किया गया। यह पूर्णतः केंद्र समर्थित योजना है। इस योजना के तहत ग्रामीण एवं शहरी helth तथा वेलने, वेलनेस सेंटर को सहायता दी जाएगी। प्रेसिजन फार्मिंग एक समन्वित कृषि प्रबंधन प्रणाली है। इसके अंतर्गत उन महत्वपूर्ण कारकों को पहचाना जाता है जिनके नियंत्रण के फलस्वरूप उत्पादन तथा उत्पादकता में कमी आती है और उन्हें दूर करने की प्रबंधकीय व्यवस्था की जाती है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को 13 जनवरी 2016 से शुरू किया गया, जो एक अप्रैल 2016 से खरीफ फसल में लागू हो गया। इसके तहत किसान को बीमित राशि का रबी फसल के लिए एक दशमलव पाँच प्रतिशत, खरीफ फसलों के लिए दो प्रतिशत और बागवानी फसलों के लिए पाँच प्रतिशत प्रीमियम के रूप में भुगतान करना होता है। कृषि अवसंरचना कोष को 9 अगस्त 2020 से एक लाख करोड़ रुपए की लागत से शुरू किया गया था। इसके ऋण इसमें ऋण की व्यवस्था primary agriculture credit society PACS के द्वारा की जाएगी। चैंपियन पोर्टल सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यमों एसएमई के लिए मई 2020 में शुरू हुई है। भारत सरकार का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, जिसका अर्थ है उत्पादन एवं राष्ट्रीय क्षमता बढ़ाने के लिए आधुनिक प्रक्रियाओं का निर्माण। यूके सिन्हा समिति सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम एसएमई के आर्थिक तथा वित्तीय पोषणीयता के संबंध में दीर्घकालिक सुझाव देने के लिए गठित समिति है। इसमें आरबीआई को गैर संपार्श्विक ऋण की सीमा बढ़ाकर 20 लाख रुपया करने की बात की गई है। लघु उद्योगों से संबंधित समितियां इस प्रकार हैं। कार्वे समिति 1955, आबिद हुसैन समिति उन्नीस सौ पचानवे, नायक समिति उन्नीस सौ इक्यानवे, एस एस कोहली समिति 2000। बुलक कैपिल कैपिटलिस्ट उन किसानों को कहा जाता है जो न तो भूमिहीन कृषि श्रमिक या सीमांत किसानों के अंतर्गत आते हैं, न ही धनाढ्य किसानों के अंतर्गत आते हैं।
थोक मूल्य सूचकांक का संकलन उद्योग मंत्रालय में आर्थिक सलाहकार कार्यालय द्वारा मासिक स्तर पर होता है। थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष 2011-12 है। मुद्रास्फीति की इष्टतम दर वह दर है जिसको कोई अर्थव्यवस्था बिना किसी प्रतिकूल दर के वहन कर सके। भारतीय रिजर्व बैंक के अनुसार मुद्रास्फीति की इष्टतम दर बयालीस दशमलव दो है, जबकि आईएमएफ के अनुसार विकसित देश के लिए दो दशमलव तीन प्रतिशत तथा विकासशील देश के लिए चार दशमलव छः प्रतिशत है। अब देखेंगे सामान्य विज्ञान। आवृत्ति का एसआई मात्रक हर्ट्ज होता है। एक सामान्य मनुष्य 20 हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज आवृत्ति की ध्वनि सुनने में सक्षम होता है। वॉशिंग मशीन दूध से मक्खन निकालने की मशीन की प्रक्रिया पर आधारित यानी अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करता है। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है। अंतरिक्ष में कम गुरुत्व के कारण अंतरिक्ष यात्री सीधे खड़े नहीं रह सकते। कम गुरुत्व लंबे अंतरिक्ष अभियानों में अंतरिक्ष यात्रियों को पेशीय क्षय और अस्थियों के घनत्व में कमी का सामना करना पड़ता है। किसी पिंड का द्रव्यमान सदैव नियत रहता है और उसका भार दो चीज़ों पर निर्भर करता है, गुरुत्व बल के कारण और पिंड पर लगने वाले उत्पेक उत्क्षेप बल के कारण। हाइड्रोजन में पिंड का भार अधिकतम होता होता है। पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा कर रहा कृत्रिम उपग्रह इसलिए पृथ्वी पर नीचे नहीं गिरता, क्योंकि पृथ्वी का आकर्षण उसे आवश्यक गति प्रदान करता है। चंद्रमा पर पलायन वेग का मान दो दशमलव चार किलोमीटर प्रति सेकंड है तथा पृथ्वी पर ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड है। चंद्रमा पर पलायन वेग से गैस के अणुओं का वेग ज़्यादा होने के कारण वे वहां से पलायन कर जाते हैं। इसी कारण चंद्रमा पर वायुमंडल संभव नहीं है। प्रकाश दोहरी प्रकृति का होता है, जो कभी कण के समान तथा कभी तरंग के समान प्रकृति दर्शाता है। प्रकाश के कुछ गुण जैसे व्यतिकरण, विवर्तन विवर्तन, ध्रुवण तरंग के प्रकृति के होते हैं, जबकि कुछ गुण जैसे प्रकाश विद्युत प्रभाव, कॉम्पटन प्रभाव आदि कण के समान होते हैं। प्रकाश का अधिकतम वेग निर्वात में होता है। जब बर्फ पिघलती है तो इसका आयतन घटता है, वहीं जब बर्फ बनता है तो इसका आयतन बढ़ता है। थर्मोस्टेट वह यंत्र है जो किसी निकाय का तापक्रम स्वनियंत्रित करता है। जल में नमक जैसी कोई अशुद्धि मिलाने से इसका क्वथनांक बढ़ जाता है तथा अपद्रव्यों को मिलाने से गलनांक कम हो जाता है। जीरो डिग्री सेल्सियस पर पिघलती बर्फ में कुछ नमक, सोडा आदि मिलाने से बर्फ का गलनांक जीरो डिग्री सेल्सियस से घटकर माइनस बाईस डिग्री सेल्सियस हो जाता है। शीत प्रकोष्ठ में कम ऑक्सीजन एवं कम श्वसन दर वाली परिस्थितियों में फलों को अधिक समय तक संरक्षित किया जा सकता है। दूरदर्शन प्रसारण में चित्र संदेशों का संरक्षण आयाम मॉडुलन द्वारा होता है। सामान्य तौर पर इसका उपयोग रेडियो वाहक तरंग के माध्यम से सूचना के एक टुकड़े को प्रसारित करने में किया जाता है। आयाम मॉडुलन का उपयोग अधिकतर इलेक्ट्रॉनिक संचार के रूप में किया जाता है। सर्वप्रथम क्रोमेटोग्राफी विधि का प्रयोग रंगों को अलग करने में किया जाता था, इस कारण इसका नाम क्रोमेटोग्राफी पड़ा। क्रोमेटो क्रोमेटोग्राफी दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला शब्द क्रोमा और दूसरा शब्द ग्राफिक है। क्रोमेटोग्राफी रंगीन रसायनों के मिश्रण को पृथक करने की करने की एक रासायनिक तकनीक है। ऊर्ध्वपातन वह प्रक्रिया है जिसमें कोई पदार्थ ठोस अवस्था से बाष्प अवस्था में बिना तरल अवस्था ग्रहण किए परिवर्तित हो जाता है, जैसे कपूर, नेफ्थलीन, शुष्क बर्फ आदि। ऊर्ध्व ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया में द्रव अवस्था नहीं होती। कैल्शियम कार्बोनेट एक अकार्बनिक नमक है जिसका उपयोग मुख्य रूप से कम कैल्शियम की स्थिति G E R D C K D और अन्य संकेतित स्थितियों के प्रबंधन और उपचार के लिए किया जाता है। मोती मुख्य रूप से कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है, जबकि माणिक और नीलम एल्यूमीनियम ऑक्साइड के क्रिस्टलीय रूप में पाए जाते हैं। जब किसी अभिक्रिया में किसी यौगिक या तत्व के साथ ऑक्सीजन या ऋण विद्युत तत्व का संयोग होता है या अभिक्रिया में यौगिक या तत्व से हाइड्रोजन या धन विद्युत तत्व का त्याग होता है, तो ऐसी अभिक्रिया को ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। टांका या सोल्डर से सीसा अड़सठ प्रतिशत, टीन बत्तीस प्रतिशत, जबकि कांसा में तांबा अठासी प्रतिशत और टीन बारह प्रतिशत पाया जाता है। स्टेनलेस स्टील लोहा, क्रोमियम, मैगजीन तथा कार्बन की मिश्र धातु है। सल्फर मृदा पोषण में चौथा आवश्यक तत्व है। यह सरसों के पौधे के उत्पादन एवं सल्फर मृदा पोषण में चौथा आवश्यक तत्व है। यह सरसों के पौधे के पौधों के उत्पादन एवं उसमें तेल की मात्रा बढ़ाने में अत्यधिक उपयोगी है। नाइट्रस ऑक्साइड एक रंगहीन मीठा स्वाद वाली गैस है। इसको हास्य गैस लाफिंग भी कहते हैं। यह डॉक्टरों द्वारा एन एनेस्थीसिया के रूप में भी प्रयुक्त होती है। नाइट्रस ऑक्साइड उर्वरकों और जानवर जानवरों के कचरे से तथा जीवाश्म ईंधन के जलने से उत्सर्जित होता है। ब्लीचिंग पाउडर को calcium oxychloride C A O C L two, baking soda को sodium bicarbonate N A H C O three, washing powder को sodium carbonate N A two C O three, plaster of Paris को calcium sulphate hemihydrate C A S O four C A S O four point one two H two O तथा नीला थोथा को copper sulphate C U S O four कहते हैं। फोटोग्राफी में स्थायीकरण के लिए उसमें सोडियम थायोसल्फेट हाइपो का उपचायक की भांति प्रयोग किया जाता है। सिगरेट लाइटर में प्रयुक्त गैस ब्यूटेन होती है। मीथनॉल या मेथिल एल्कोहल की की वुड स्पिरिट के नाम से भी जाना जाता है। कार्बन सर्वाधिक यौगिकों का निर्माण करता है। ऑक्सी कार्बन कार्बन का अपर रूप नहीं है, यह एक कार्बनिक यौगिक है जो कार्बन एवं ऑक्सीजन से युक्त होता है। हीरा, ग्रेफाइट एवं फुलरीन्स फुलरीन्स सी सिक्सटी कार्बन के अपर अपर रूप हैं। शुष्क बर्फ ठोस कार्बन ऑक्साइड होती है। खारे पानी को शुद्ध पानी में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को उत्क्रम परासरण कहते हैं। वनस्पति तेलों से वनस्पति घी हाइड्रोजन हाइड्रोजन हाइड्रोजनीकरण प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है। इसमें निकेल एनआई उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है। भारी जल न्यूक्लियर रिएक्टरों में विमंदक एवं प्रशीतक दोनों रूपों में प्रयुक्त होता है। नाभिक के अलावा कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया तथा हरित लवक नामक कोशिकांग में डीएनए पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया जीवाणु तथा नील रहित शैवाल को छोड़कर शेष सजीव सभी सजीव पादप तथा जंतु कोशिकाओं में पाए जाते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का श्वसनांग या पावर हाउस कहा जाता है। वाल्टर सूटन एवं थियोडोर बोवेरी ने गुणसूत्रों का वंशानुगत सिद्धांत दिया था। जीन के भीतर अनुक्रम आधार में परिवर्तन को उत्परिवर्तन कहते हैं। डीएनए में डीऑक्सीराइबोज शर्करा मौजूद होती है, जिसकी द्विकुंडलिनी संरचना वॉटसन एवं ग्रीक क्रीक द्वारा दी गई थी। नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जैव उर्वरकों में राइजोबियम, एजोटोबैक्टर, एजोला, नील हरित शैवाल, एजोस्पिरिलम आदि आते हैं। फास्फोरस घुलाने वाले जैव उर्वरकों में बैसिलस, स्यूडोमोनास, एस्परजिलस शामिल हैं। मानव जीभ का अग्र छोर मीठे, पश्च भाग कड़वे, पार्श्व किनारे खट्टे तथा अग्रछोर एवं किनारे नमकीन स्वादों का अनुभव करते हैं। एंजाइम मूलतः प्रोटीन होते हैं। यकृत मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। इसकी मुख्य क्रियाएं पित्त का उत्पादन, रक्त प्लाज्मा के कुछ प्रोटीन का उत्पादन, ग्लाइकोजेनोसिस क्रिया द्वारा ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तन, रक्त में अमीनो अम्ल का नियमन तथा विषाक्त अमोनिया का यूरिया में परिवर्तन करना है। लार में उपस्थित एमाइलेज एंजाइम स्टार्च को शर्करा में तोड़कर इसके पाचन में सहायता करता है। विटामिन बी वन थियामिन से वेरी वेरी रोग, विटामिन बी टू राइबोफ्लेविन से चाइलोसिस तथा विटामिन बी थ्री नियासिन से पेलाग्रा रोग होता है। विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट होता है। विटामिन बी सिक्स स्वप्नों को याद रखने में सहायक होता है। रेटिनॉल विटामिन ई ए की कमी से नेत्र का सूजकर लाल होना, टोकोफेरॉल विटामिन ई की कमी से वंध्यता तथा पायरिडॉक्सिन बी सिक्स की कमी से मानसिक व्याधि रोग होता है। दूध में विद्यमान सैकेराइड सैकेराइड लैक्टोज होता है तथा दूध लैक्टोबैसिलस जीवाणु के कारण खट्टा या खराब होता है। अंडा प्रोटीन का उत्कृष्ट स्रोत है जिसमें सभी आवश्यक अमीनो अम्ल मौजूद होते हैं। वसा के यचा वसा के चयापचय प्रक्रम से अधिकतम ऊर्जा मिलती है। एक ग्राम वसा के पूर्ण ऑक्सीकरण से 9.3 किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है। मानव शरीर में ऑक्सीजन का अभिगमन फेफड़ा, रक्त और ऊतक के अनुक्रम में होता है। श्वसन में ऊर्जा एटीपी के रूप में उत्पादित होती है। फेफड़ा मानव शरीर का ताप नियंत्रित करता है। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य ऑक्सीजन का परिवहन है। इसमें लौह एफ होता है तथा यह रक्त को लाल रंग प्रदान करता है। रक्त समूहों की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी।
रुधिर के प्लाज्मा में लिम्फोसाइट द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है। मनुष्य के शरीर में खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया डायलिसिस कहलाती है। मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी कैल्शियम ऑक्सलेट की बनी होती है। मानव वृक्क का सामान्य कार्य रक्त में जल की मात्रा नियंत्रण, यूरिया को छानकर बाहर करना एवं कुछ हार्मोन का स्रवण करना है। पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी। पारिस्थितिक तंत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग एजी टॉन्सले द्वारा किया गया है। यह पारितंत्र प्रकृति की क्रियात्मक इकाई होती है जिसमें इसके जैविक तथा अजैविक घटकों के बीच होने वाली जटिल क्रियाएं सम्मिलित होती हैं। कीस्टोन प्रजातियां तो कीस्टोन प्रजातियां जो किसी समुदाय में प्रचुरता तथा जैव भार की अल्पता के बावजूद सामुदायिक अभिलक्षणों पर अपना प्रभाव दर्शाती हैं, कीस्टोन प्रजाति कहलाती हैं। दो या उससे अधिक विविध समुदायों के मध्य संक्रमण क्षेत्र को इकोटोन कहते हैं। प्रवाल मुख्य रूप से उष्णकटिबंधीय सागरों में 30 डिग्री एन से 30 डिग्री एस के बीच पाए जाते हैं। इनके जीवित रहने 20 डिग्री सेल्सियस माइनस 21 डिग्री सेल्सियस का तापमान उपयुक्त है तथा ये कम गहराई पर पाए जाते हैं क्योंकि अधिक गहराई पर सूर्य के प्रकाश एवं ऑक्सीजन की कमी होती है। इनके विकास के लिए जल का अवसाद रहित होना चाहिए। आर्द्रभूमियों पर रामसर सम्मेलन 1971 समझौता 1975 में लागू हुआ तथा इसमें तथा भारत इसमें उन्नीस सौ बयासी में शामिल हुआ। विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2 फरवरी को मनाया जाता है। पहला आर्द्रभूमि दिवस उन्नीस सौ सत्तानवे में मनाया गया था। मैंग्रोव वृक्ष उष्णकटिबंधीय एवं उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों के तटों, ज्वार ज्वारनदमुखों ज्वारनदमुखों, ज्वारी क्रीक, पश्चजल लैगून एवं पंक जमावों में विकसित होते हैं। मैंग्रोव पौधों में ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड का आदान प्रदान करने के लिए विशेष श्वसन जड़ों का विकास होता है जिसे न्यूमेटोफोर्स कहते हैं। जब किसी जलीय क्षेत्र या समुद्र के फाइटोप्लैंकटन में तीव्र वृद्धि हो जा हो जाती है जिससे समुद्र का रंग परिवर्तित हो जाता है तो उसे रेड रेड टाइड कहते हैं। पारिस्थितिकी अनुक्रमण की प्रावस्थाओं का इसे 1916 में क्लेमेंट क्लीमेंट्स द्वारा वर्णन किया गया। पौधे नाइट्रेट के रूप में नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में तत्वों के चक्रण को जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। प्राथमिक प्रदूषक प्राकृतिक या मानवीय क्रियाकलापों द्वारा सीधे वायु में निष्कासित होते हैं। द्वितीयक प्रदूषक का निर्माण प्राथमिक प्रदूषकों तथा सामान्य वायुमंडलीय यौगिकों के बीच रासायनिक अभिक्रियाओं के परिणामस्वरूप होता है। उदाहरणतः SO3 सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four peroxyacetyl nitrate P A N nitric अम्ल एच एन ओ थ्री धूम कोहरा आदि। जीव जंतुओं एवं वनस्पतियों का उनके प्राकृतिक आवास में संरक्षण स्वस्थानीय संरक्षण कहलाता है। उदाहरण के लिए राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य, आरक्षित जैव मंडल का निर्माण, पवित्र उपवन। पौधों एवं जीव जंतुओं का संरक्षण उनके प्राकृतिक आवास के बाहर किसी विशेष क्षेत्र या स्थान में किया जाता है। बाह्य स्थानीय संरक्षण कहलाता है। उदाहरण के लिए बॉटेनिकल गार्डन, चिड़ियाघर, gene bank, gene pool centre इत्यादि। जैव विविधता अभिसमय उन्नीस सौ बानवे रियो डी जेनेरियो में पृथ्वी सम्मेलन में अंगीकृत। कार्टाजेना जैव सुरक्षा प्रोटोकॉल वर्ष 2000 में हस्ताक्षरित किया गया तथा 2003 में लागू हुआ। अब देखेंगे उत्तर प्रदेश समसामयिक घटनाक्रम। नीति आयोग की पहली डेल्टा रैंकिंग 2023 में आकांक्षी ब्लॉक ब्लॉक प्रोग्राम के लिए उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी जिले के कौशाम्बी ब्लॉक ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया। वाराणसी में विश्व के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर स्वर स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन किया गया। महामंदिर में परिस महामंदिर परिसर में सौ फीट ऊंची सद गुरुदेव की सैंड स्टोन की प्रतिमा भी स्थापित है। लीड्स 2023 सर्वे रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश लगातार दूसरे वर्ष अचीवर प्रदेश बना। इसमें राज्यों की चार श्रेणियों कोस्टल, लैंडलॉक, नॉर्थ ईस्ट और संशासित राज्यों में बांटा गया। हॉट कुक्ड मील योजना तीन से छः वर्ष की आयु के बच्चों के लिए उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई योजना है। इसमें भोजन के रूप में प्रति लाभार्थी प्रतिदिन सत्तर ग्राम गर्म भोजन उपलब्ध कराना है। बुंदेलखंड बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश का पहला सौर ऊर्जा एक्सप्रेस वे बनने जा रहा है। इसमें एक्सप्रेस वे के किनारे 1700 हेक्टेयर भूमि पर सोलर प्लांट लगाने की योजना है, जो 550 मेगावाट बिजली उत्पादित करेगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मिशन शक्ति अभियान के तहत मिशन महिला सारथी पहल का शुभारंभ अयोध्या से किया। इसका उद्देश्य महिला ड्राइवरों एवं कंडक्टरों को जोड़ना, उन्हें सशक्त बनाना है। उत्तर प्रदेश सरकार ने गोवंशी पशुओं की नस्ल सुधार व दुग्ध उत्पादकता में वृद्धि हेतु नंद बाबा मिशन के तहत नंदिनी कृषक समृद्धि योजना शुरू किया। उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में पहल प्रदेश का पहला सेमीकंडक्टर पार्क बनाया जाएगा। ऑनलाइन ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म की एक रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश भारत की जीडीपी में 9.5 प्रतिशत योगदान के साथ दूसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बना, जबकि महाराष्ट्र 15.7 प्रतिशत योगदान के साथ प्रथम स्थान पर है। उत्तर प्रदेश में भारत का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाना प्रस्तावित है। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदान की गई जानकारी के अनुसार प्रदेश सरकार रामलैंड नामक एक थीम पार्क विकसित करने की योजना बना रही है। रामलैंड नामक थीम पार्क डिज्नीलैंड की थीम पर आधारित होगा। यह अयोध्या को एक वैश्विक पर्यटन हॉटस्पॉट के रूप में विकसित करने में सहायक होगा। अयोध्या से संबंधित अन्य विभिन्न परियोजनाएं अयोध्या विजन दो थीम के तहत करीब 260 परियोजनाओं में लगभग तीस हजार करोड़ रुपए खर्च से विभिन्न सुविधाओं का विकास किया जा रहा है। 16 अगस्त 2023 को उत्तर प्रदेश पुलिस के एंथम सॉन्ग को सोशल मीडिया के सभी महत्वपूर्ण प्लेटफॉर्म पर जारी किया गया।
चट्टानों की जिद पिघला दी, बाजू को आग बनाया है, कांधे पर सितारे नहीं हमने यूपी का मान सजाया है। उत्तर प्रदेश पुलिस ने यह एंथम सॉन्ग जारी किया है। इस गाने को गीतकार रितेश रजवाड़ा ने लिखा है, जबकि कुंवर अंशित ने इसे गाया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में भारतीय मंदिरों की स्थापत्य विरासत और वैज्ञानिक पहलुओं को प्रदर्शित करने के लिए अयोध्या में एक मंदिर संग्रहालय बनाने की घोषणा की है। संग्रहालय देश भर के हिंदू मंदिरों का गौरवशाली इतिहास बताएगा और सनातन की समग्र संस्कृति को प्रतिबिंबित करेगा। हाल ही में उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी जिले में देश में तैंतीसवां और प्रदेश का दूसरा हाथी रिजर्व के लिए केंद्र सरकार द्वारा सैद्धांतिक मंजूरी प्रदान की गई। यह रिजर्व तीन हजार जीरो उनचास तीन हजार उनचास दशमलव तीन नौ वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में स्थापित किया जाएगा। इसमें Pilibhit tiger reserve, Dudhwa national park, Kishanpur वन्यजीव अभ्यारण्य, करतनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य, दुधवा बफर जोन और वन क्षेत्र शामिल है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 21 अक्टूबर 2023 को लखनऊ में नौसेना शौर्य संग्रहालय निर्माण परियोजना का शिलान्यास किया। नौसेना के शौर्य संग्रहालय की स्थापना लखनऊ के स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम के निकट सीजी सिटी में लगभग 23 करोड़ रुपए की लागत से होगी। उत्तर प्रदेश में बिजली की कमी को दूर करने के लिए उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम limited U P R V U N L ने 20 नवंबर 2023 को अनपरा ई तापी परियोजना के प्रस्ताव को मंजूरी दी। सोनभद्र जिले के अनपरा में स्थापित होने वाली इस परियोजना के तहत 1600 मेगावाट का विद्युत संयंत्र स्थापित किया जाएगा। अब हम देखेंगे अंतरिम बजट 2024। अंतरिम बजट 2024-25, अंतरिम बजट 2024 2025। अब इसमें हम देखेंगे वित्त एवं कॉरपोरेट कार्य मंत्री कार्य मंत्री निर्मला सीतारमण ने सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास के मंत्र एवं सबका प्रयास के दृष्टिकोण के साथ 1 फरवरी 2024 को संसद में अंतरिम बजट 2024-25 पेश किया। वित्त मंत्रालय का आर्थिक मामलों का विभाग बजट तैयार करने के लिए जिम्मेदार नोडल निकाय होता है। महत्वपूर्ण बिंदु देखेंगे, इसके बिंदु देखेंगे महत्वपूर्ण। संसद में प्रस्तुत अंतरिम बजट 2024-25 में कब तक सर्वांगीण, सर्वव्यापी तथा सर्वसमावेशी विकास के साथ विकसित भारत की परिकल्पना की गई है? वर्ष 2047 तक। केंद्रीय बजट को कितने भागों में वर्गीकृत वर्गीकृत किया गया है? राजस्व बजट और पूंजीगत पूंजीगत बजट में। बजट में किस चार किस चार प्रमुख वर्गों पर विशेष ध्यान केंद्रित किया गया है? गरीब महिला, गरीब महिलाएं, युवा एवं अन्नदाता यानी कि किसान। बजट अनुमान 2024-25 में उधारी के अतिरिक्त कुल प्राप्तियां और कुल व्यय रहने का अनुमान है क्रमशः तीस दशमलव आठ जीरो लाख करोड़ रुपए और सैंतालीस दशमलव छः छः लाख करोड़ रुपए। कर प्राप्तियां कितना रहने का अनुमान है अनुमान है कर प्राप्तियां कितना रहने का अनुमान है? छब्बीस दशमलव जीरो दो लाख करोड़ रुपए। वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस में राजकोषीय घाटा जीडीपी का कितना प्रतिशत रहने का अनुमान है? पाँच दशमलव एक प्रतिशत। संशोधित राजकोषीय घाटा दो हज़ार तेईस चौबीस एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? पाँच दशमलव आठ प्रतिशत। वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस में राजस्व घाटा सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत रहने का अनुमान है? दो प्रतिशत। इस वर्ष जेंडर बजट के तहत कुल आवंटन तीन लाख तीन लाख करोड़ रुपए हैं, जो कुल व्यय का लगभग कितना है? छः दशमलव पाँच प्रतिशत। यह पिछले वर्ष के जेंडर बजट की तुलना में लगभग कितने प्रतिशत की वृद्धि है? चालीस प्रतिशत। स्टार्टअप को दी जाने वाली कर छूट कब तक बढ़ा दी गई? इकतीस मार्च 2025 तक। रक्षा, सड़क परिवहन, रेल एवं ग्रामीण विकास मंत्रालय को बजट में कितने रुपए आवंटित किए गए हैं? क्रमशः छः दशमलव दो, दो दशमलव सात आठ, दो दशमलव पाँच पाँच एवं एक दशमलव सात सात लाख करोड़ रुपए। मनरेगा को बजट 2023-24 के साठ हज़ार करोड़ रुपए की तुलना में वित्त वर्ष 2024-25 में कितनी धनराशि आवंटित की गई है? छियासी हज़ार करोड़ रुपए। आयुष्मान भारत पीएम जे को बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के सात हज़ार दो सौ करोड़ रुपए की तुलना में वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस में कितनी धनराशि आवंटित की गई है? सात हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए। सौर ऊर्जा ग्रिड को बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के चार हज़ार नौ सौ सत्तर करोड़ रुपए की तुलना में वित्त वर्ष दो हज़ार चौबीस पच्चीस में कितनी धनराशि आवंटित की गई है? आठ हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए। यहाँ देखिए बजट का सार दिया गया है। यहाँ देखिए ये बजट का 2024-25 का बजट का सार दिया हुआ है। ये श्रेणी दी हुई है एक, ये देखिए इसमें आप देख सकते हैं और आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या आप इसको ऐसे ही पढ़ सकते हैं या नोट डाउन नोट कर सकते हैं अपनी नोटबुक में। राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन को बजट 2023-24 के दो सौ सत्तानवे करोड़ रुपए की तुलना में वित्त वर्ष 2024-25 में कितनी धनराशि आवंटित की गई है? 600 करोड़ रुपए। गरीब कल्याण देश का कल्याण। पिछले 10 वर्षों के दौरान सरकार ने कितने लोगों को बहुआयामी गरीबी से बाहर आने में मदद की? 25 करोड़ लोगों को। पीएम जनधन खातों के उपयोग से बैंक खातों में कितने का प्रत्यक्ष हस्तांतरण हुआ है? 34 लाख करोड़ रुपए का। पीएम स्वनिधि के तहत कितने फेरी वालों को ऋण सहायता की गई है? अठहत्तर लाख। पीएम जन्म जनमन योजना के माध्यम से किसके विकास पर ध्यान दिया जा रहा है? विशेष रूप से कमजोर आदिवासी समूहों। पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत कितने व्यवसायों से जुड़े कारीगरों एवं शिल्पकारों को एंड टू एंड मदद करने मदद प्रदान की जा रही है? अठारह। अन्नदाता का कल्याण। अब देखेंगे अन्नदाता का कल्याण। पीएम किसान सम्मान योजना के तहत कितने किसानों को वित्तीय सहायता प्रदान की गई? ग्यारह दशमलव आठ करोड़। पीएम फसल बीमा योजना के तहत कितने किसानों को फसल बीमा उपलब्ध कराई गई? चार crore. Electronic national agriculture market e NAM के तहत कितनी मीडियो कितनी मंडियों को एकीकृत किया गया है? एक हज़ार तीन सौ इकसठ। इससे तीन लाख करोड़ रुपए की खरीद फरोख्त के साथ कितनी किसानों को सेवाएं उपलब्ध हुई हैं? एक दशमलव आठ करोड़ किसानों को। अब देखेंगे नारी शक्ति बल। कितने करोड़ मुद्रा योजना ऋण महिला उद्यमियों को दिए गए? तीस करोड़। उच्च शिक्षा में महिलाओं के नामांकन में कितने प्रतिशत तक की वृद्धि हुई है? अट्ठाईस प्रतिशत। स्टेम पाठ्यक्रमों में छात्राओं एवं महिलाओं को कि, का कितने प्रतिशत नामांकन हुआ है जो दुनिया में सबसे अधिक है? तैंतालीस प्रतिशत। किस योजना के तहत सत्तर प्रतिशत मकान ग्रामीण महिलाओं को दिए गए हैं? पीएम आवास योजना। अब देखेंगे युवा युवा या अमृत पीढ़ी। कौन सी पहल गुणवत्तापूर्ण शिक्षण, समग्र और सर्वांगीण व्यक्तियों का पोषण करती है? PM school for rising India. किस मह, किस मिशन के तहत एक दशमलव चार करोड़ युवाओं को प्रशिक्षित किया गया? चौवन लाख युवाओं को उन्नत और पुनः कौशल कुशल बनाया गया और तीन हजार नई नए आईटीआई स्थापित किए गए। कौशल भारत मिशन। अब हम देखेंगे पीएम आवास योजना ग्रामीण। छत पर सौर प्रणाली लगाने से कितने परिवार हर महीने 300 यूनिट तक निःशुल्क बिजली प्राप्त कर रहे हैं? एक करोड़ परिवार। प्रत्येक परिवार को सालाना कितने रुपए की बचत होने का अनुमान है? पंद्रह हजार से अट्ठारह हजार रुपये। कृषि एवं खाद्य प्रसंस्करण। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना से कितने किसान लाभान्वित हुए हैं? अड़तीस लाख। इस, इससे रोजगार के कितने अवसरों का सृजन हुआ है? दस लाख। किसने औपचारिकरण योजना से दो दशमलव चार लाख स्व सहायता समूहों S H O S H G और साठ हजार लोगों को ऋण सुविधा प्राप्त करने में मदद मिली है प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण प्रसंस्करण उद्यम से। देखिए केंद्रीय बजट दिया गया है दो हज़ार चौबीस पच्चीस का, दो हज़ार चौबीस पच्चीस का इसमें केंद्रीय राजस्व एवं व्यय दिया गया है, इसे आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए आप लोग देख सकते हैं इसे। अब हम आगे हम देखेंगे मत्स्य क्षेत्र। मत्स्य क्षेत्र के बारे में, मत्स्य क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए कितने एकीकृत एक्वा पार्कों की स्थापना की जाएगी? पाँच। दो हज़ार तेरह चौदह से सी फूड का निर्यात अंतर्देशीय और एक्वाकल्चर उत्पादन कितना हुआ है? दो गुना। अब देखेंगे बुनियादी ढांचा एवं निवेश। बुनियादी ढांचा के विकास और रोजगार सृजन के लिए पूंजीगत व्यय के परिव्यय को एक ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत बढ़ाकर कितने करोड़ किया जा रहा है? ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह करोड़ रुपए। यह सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी का कितना प्रतिशत होगी? तीन दशमलव चार प्रतिशत।
लॉजिस्टिक्स कुशलता को बेहतर करने और लागत घटाने के लिए किस, किसके तहत तीन प्रमुख आर्थिक रेल गलियारा कार्यक्रमों की पहचान की गई है? पीएम गति शक्ति के। चालीस हजार सामान्य रेल डिब्बों को किसके मानकों के अनुरूप बदला जाएगा? वंदे भारत। देश में हवाई अड्डों की संख्या कितनी हो गई है? एक सौ उनचास। वर्ष 2014 से 2023 के दौरान एफडीआई का अंतर्प्रवाह पाँच सौ छियानवे अरब डॉलर रहा, जो वर्ष 2005 से 2014 के दौरान हुए एफडीआई अंतर्प्रवाह के मुकाबले कितना है? दो गुना। अब देखेंगे हरित ऊर्जा से संबंधित, कब तक हरित ऊर्जा से संबंधित देखेंगे कब तक 100 मीट्रिक टन की कोयला गैसीकरण और तरलीकरण क्षमता स्थापित की जाएगी? वर्ष 2030 तक। इसके लिए कंप्रेस्ड नेचुरल गैस सीएनजी और घरेलू प्रयोजनों के लिए पाइप्ड नेचुरल गैस पीएनजी में कंप्रेस्ड बायोगैस सीबीजी के चरणबद्ध अधिदेशात्मक मिश्रण को अनिवार्य किया जाएगा परिवहन के लिए। हरित विकास को बढ़ावा, हरित विकास को बढ़ावा देने के लिए किस एक नई योजना को शुरू करने का प्रस्ताव किया है? जैव विनिर्माण और बायो फाउंड्री की, जैव विनिर्माण और बायो फाउंड्री की। तो फ्रेंड्स, हमारे अप्रैल मंथ की क्रॉनिकल का सेकंड पार्ट यहाँ, यहाँ पर कंप्लीट होता है और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए और मेरी बात को याद भी रखिए कि चैनल को लोगों तक शेयर करना है, नए लोगों को जोड़ना भी है इसमें। धन्यवाद।